Saar Success में आप सभी का स्वागत है। आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट Indian Political Scholars की, और ये लेक्चर आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट और ख़ास होने वाला है क्योंकि हमने इस लेक्चर में 30 प्लस Indian Political Scholars को डिस्कस किया है जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इस तरह से ये वीडियो आपके लिए पूरी तरह से कंप्लीट होने वाली है। और ख़ास बात यह है कि ये वीडियो ऑन डिमांड है क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स ने ये डिमांड की थी कि सर Amartya Sen, Ashutosh Varshney, Atul Kohli, Pranab Bardhan जैसे विचारकों पर एक इम्पॉर्टेंट वीडियो बनाओ। तो उन्हीं की डिमांड को ध्यान में रखते हुए मैंने ये लेक्चर तैयार किया है। और अगर आपने इससे पहले इनके ऊपर जो एमसीक्यू वीडियो मैंने बनाई है, अगर आपने वो नहीं देखी है वो भी देख लें। Indian Political Scholars में पहला नाम आता है Rajni Kothari का। और जब हम बात करते हैं Rajni Kothari की तो सबसे पहले हम यही कह सकते हैं कि ये भारतीय राजनीति के पितामह रहे हैं। इनको जाना जाता है फोरमोस्ट इंडियन पॉलिटिकल साइंटिस्ट के रूप में। और 1963 में कोठारी ने centre for study of developing societies यानी कि सी एस डी एस, जिसको जाना जाता है कोठारी सेंटर, इसकी स्थापना की। वहीं 1980 में इन्होंने शुरू किया लोकायन, जिसका प्रमुख उद्देश्य था जो आम जनता है, मास है या फिर एक्टिविस्ट्स है और जो इंटेलेक्चुअल यानी कि जो बौद्धिक वर्ग है उनके बीच एक संवाद या फिर इंटरेक्शन शुरू करना था। और वहीं 1985 में इन्होंने राइट लाइवलीहुड अवार्ड को प्राप्त किया। और ख़ास बात यह भी है कि Kothari people's union civil liberties से जुड़े रहे हैं, जिसकी स्थापना या फिर जिसको फाउंड किया था जेपी नारायण ने। वहीं एक इम्पॉर्टेंट बात यह भी है कि स्क्रीन पर जितने आपको वर्क्स दिखाई दे रहे हैं इनको आप अच्छे से नोट कर लें, जैसे politics in India, caste in Indian politics, state against democracy, rethinking development, politics and the people, communalism in Indian politics, वहीं रीथिंकिंग डेमोक्रेसी जो कि 2005 में पब्लिश होती है। तो ये सारे वर्क्स आप अच्छे से नोट कर लें। और नोट करने वाली बात यह भी है कि 1984 में इन्होंने गोविंदा मुखोटे के साथ मिलकर एक एसे लिखा जिसका नाम था हु वर द गिल्टी, यानी कि 1984 के जो सिख विरोधी दंगे हुए थे उसके बारे में इन्होंने एक रिसर्च की थी जिसमें इन्होंने ये क्वेश्चन फ्रेम किया था कि 1984 के जो सिख विरोधी दंगे हुए हैं उसका दोषी कौन था। और नोट करने वाली बात यह भी है कि इन्होंने अपनी स्टडी, अपनी रिसर्च में स्ट्रक्चरल फंक्शनल अप्रोच को यूज़ किया था। अब हम सबसे पहले Rajni Kothari की कुछ इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स को अच्छे से समझ लेते हैं। तो पहला कंसेप्ट आता है पोलिटिसाइजेशन ऑफ कास्ट, यानी कि Rajni Kothari कहते हैं कि कास्ट ने भारतीय राजनीति में एक इंपॉर्टेंट एवं पॉजिटिव भूमिका प्ले की है।
यानी कि ये कहते हैं कि कास्ट हमेशा से ही पॉजिटिव रूप में भारतीय राजनीति में रहा है, क्योंकि कास्ट ने जो है भारतीय राजनीति को काफ़ी विकसित किया है, यानी कि भारतीय राजनीति का राजनीतिकरण किया है। और ये कहते हैं कि कास्ट की वजह से ही भारत में इकोनॉमिक डेवलपमेंट हुआ है, लोगों की पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन हुई है और ख़ास तौर पे जो डेमोक्रेसी है वो अधिक डीप हुई है, गहरी हुई है। और इसी बात को आगे बढ़ाते हुए कोठारी कहते हैं कि भारत में कास्ट के तीन फॉर्म रहे हैं, जिनमें पहला फॉर्म आता है the secular form. Secular form का मतलब होता है लौकिक रूप, यानी कि जो कास्ट है वो लोगों से जुड़ी है, आम जनता से जुड़ी है और इससे लोकीकरण हुआ है। और दूसरा जो मतलब है वो है इंटीग्रेशन फॉर्म, यानी कि इसकी वजह से, यानी कि कास्ट की वजह से भारत में एकीकरण हुआ है। आपस में जितने भी वर्गों के लोग हैं, कास्ट के लोग हैं, धर्मों के लोग हैं, वो आपस में एक हुए हैं। और तीसरा ये कहते हैं कि अवेयरनेस, यानी कि जो कास्ट है, कास्ट ने अवेयरनेस लाने का भी बहुत ही महत्वपूर्ण काम किया है। कोठारी का दूसरा कंसेप्ट है कास्ट एज प्रेशर ग्रुप, यानी कि Rajni Kothari कहते हैं कि in western world pressure groups played an important role while in India caste played an important role in Indian politics. इसका मतलब ये है कि भारत में Rajni Kothari कास्ट को एक प्रेशर ग्रुप की तरह देखते हैं। ये कहते हैं कि जिस तरह से पश्चिमी देशों में जो प्रेशर ग्रुप्स होते हैं वे पॉलिटिक्स में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, उसी तरह से जो कास्ट होती है इंडिया में, वो इंडिया में या फिर इंडिया की जो पॉलिटिक्स है उसमें प्रेशर ग्रुप की तरह ही एक भूमिका निभाती है, यानी कि एक रोल प्ले करती है। तो इस तरह से Rajni Kothari कास्ट को एक प्रेशर ग्रुप की तरह देखते हैं। कोठारी का नेक्स्ट कंसेप्ट आता है कांग्रेस सिस्टम, यानी कि कोठारी ने उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ सतासठ तक का जो कांग्रेस का पीरियड रहा है, जिसमें कांग्रेस की हेजेमनी रही थी, उसको कांग्रेस सिस्टम कहा है कोठारी ने। और ऐसा इसलिए क्योंकि कोठारी कहते हैं कि इस दौर में, यानी कि उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर सतासठ तक कांग्रेस का ही डोमिनेशन था इंडियन पॉलिटिक्स के ऊपर और इंडिया की जो सरकार है उसके ऊपर। और कोठारी ये भी कहते हैं कि क्योंकि इस समय के दौरान जो कांग्रेस थी वो एक सिस्टम डिफाइनिंग पार्टी थी, यानी कि पूरा का पूरा जो देश का सिस्टम चलता है उसको कांग्रेस के द्वारा ही चलाया जाता था, कांग्रेस ही उसे निर्धारित करती थी। इसीलिए कांग्रेस का जो रूल रहा है उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर सतासठ तक, इसको कोठारी ने कांग्रेस सिस्टम कहा है। Rajni Kothari का अगला कंसेप्ट आता है नॉन पार्टी पॉलिटिकल सिस्टम। इसमें ये कहते हैं कि इंडिया में जो पॉलिटिकल पार्टीज है वो काफ़ी करप्ट हो गई हैं, उन्होंने कम्युनलिज्म और रायोट्स को काफ़ी बढ़ावा दिया है। इसीलिए इंडिया के लिए यही ज़रूरी है कि इंडिया में नॉन पार्टी पॉलिटिकल सिस्टम हो। तो बाद में इन्होंने भी गांधी की तरह, विनोबा भावे, एम एन रॉय और जेपी नारायण की तरह पार्टीलेस डेमोक्रेसी में विश्वास किया, क्योंकि इनका ये मानना था कि इन्हीं पार्टीज़ की वजह से भारत में कम्युनलिज्म और रायोट्स काफ़ी इंक्रीज हुए हैं और इसी वजह से इन्होंने इंडिया में उन्नीस सौ अस्सी के बाद खुद को पॉलिटिक्स से अलग कर लिया था।
Rajni Kothari का अगला इंपॉर्टेंट कंसेप्ट रहा है पॉलिटिकल सोसाइटी। तो इंडियन जो सोसाइटी रही है उसको Rajni Kothari पॉलिटिकल सोसाइटी कहते हैं और ऐसा वो इसलिए कहते हैं क्योंकि ये कहते हैं कि इंडिया में पॉलिटिसाइजेशन ऑफ कास्ट हुआ है, लोगों का पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन रहा है, पॉलिटिकल मॉडर्नाइजेशन हुआ है। तो जितनी भी सारी ये चीज़ें हुई है, इन्हीं चीज़ों की वजह से जो इंडियन सोसाइटी है वो एक पॉलिटिकल सोसाइटी में बदल गई है। कोठारी का अगला इंपॉर्टेंट कंसेप्ट आता है social movements as non party political formation. जी हाँ, इन्होंने सोशल मूवमेंट्स को कहा है कि सोशल मूवमेंट्स इंडिया में नॉन पार्टी पॉलिटिकल फॉर्मेशन रहे हैं। कैसे रहे हैं? ये कहते हैं कि जो इंडिया में सोशल मूवमेंट्स रहे हैं ये नॉन पॉलिटिकल फॉर्मेशन है। क्यों? क्योंकि ये कहते हैं कि इंडिया में जितने भी सोशल मूवमेंट्स हुए हैं इन्होंने इंडियन पॉलिटिक्स में एक एक्टिव रोल निभाया है और पॉलिटिक्स को बहुत बड़ी मात्रा में इंडिया में स्प्रेड किया है, फैलाया है और लोगों में जन जागृति का काम किया है, लोगों की चेतना को विकसित किया है। लेकिन जितने भी ये सोशल मूवमेंट्स रहे हैं इन्होंने कभी भी पावर, सत्ता के लिए संघर्ष नहीं किया है, बल्कि आम जनता की भलाई के लिए और लोगों की चेतना और जागरूकता को विकसित करने के लिए काम किया है। इसीलिए इन्होंने सोशल मूवमेंट्स को कहा है कि ये नॉन पार्टी पॉलिटिकल फॉर्मेशन रहे हैं। Rajni Kothari ने एक important concept Janus like model दिया है जो कि बड़ा विचित्र है। तो चलिए इसको भी हम समझ लेते हैं। अपनी प्रमुख कृति पॉलिटिक्स इन इंडिया जो कि 1970 में पब्लिश होती है, इसमें इन्होंने इंडिया के रिगार्डिंग एक जेनस लाइक मॉडल दिया है। अब ये मॉडल क्या है, इससे पहले हमें ये समझना होगा कि जेनस एक रोमन मेथडोलॉजी में एक गॉड है जिसके दोनों तरफ यानी कि आगे भी और पीछे भी आइज लगी होती है, जो कि उसकी मदद से पास्ट को भी देख सकता है और फ्यूचर को भी देख सकता है। इस तरह से जो रोमन का जो ये गॉड है जेनस, ये बेसिकली ट्रांजिशन का देवता है या फिर जो बिगिनिंग होती है, लाइफ स्टार्ट होती है, लाइफ एंड होती है, सृष्टि कैसे बनती है, कैसे उसका डिस्ट्रॉय होता है, इन सभी का देवता उसे माना जाता है, जो कि एक ही समय में प्रेजेंट, फ्यूचर और पास्ट को देख सकता है। तो इस तरह से Rajni Kothari ने इस गॉड की तुलना भारतीय राजनीति से की है। क्यों? क्योंकि Rajni Kothari कहते हैं कि भारत में भी एक ही समय पे मॉडर्निटी और ट्रेडिशनलिज्म पाया जाता है, यानी कि इंडियन पॉलिटिक्स की खास बात ये रही है कि इसमें एक ही समय में मॉडर्निटी और ट्रेडिशनलिज्म पाया जाता है। Rajni Kothari का मॉडर्निटी से मतलब है कि भारत में डेमोक्रेसी, लैंड रिफॉर्म्स, इंडस्ट्रियलाइजेशन, इस तरह की जो मॉडर्न चीज़ें हैं वो पाई जाती है। वहीं दूसरी तरफ ट्रेडिशनलिज्म जो है वो इंडिया में पाया जाता है, यानी कि जैसे कास्ट, कम्युनलिज्म जैसी चीज़ें पाई जाती है या फिर लिंगिज्म जैसी चीज़ें पाई जाती है। तो इस तरह से Rajni Kothari ने जो जेनस गॉड है रोमन का, उसकी तुलना भारतीय राजनीति से की है।
दूसरे स्कॉलर का नाम आता है Morris Jones. तो जब हम बात करते हैं Morris Jones की तो ये ब्रिटिश पॉलिटिकल साइंटिस्ट रहे हैं और ख़ास बात यह है कि इन्होंने भारतीय राजनीति का अध्ययन करने के लिए इंस्टीट्यूशनल अप्रोच को यूज़ किया था। और इससे भी इम्पोर्टेंट बात यह है कि इन्होंने प्री और पोस्ट इंडिपेंडेंस जो इंडिया है या फिर इंडिया का जो इंस्टीट्यूशनल फ्रेमवर्क है उसकी स्टडी करने के लिए एक ब्रिज के तौर पे काम किया, एक लिंक प्रोवाइड किया। यानी कि इन्होंने जो प्री इंडिया है और जो पोस्ट इंडिपेंडेंस इंडिया है उन दोनों का अध्ययन किया और उनमें की कोऑर्डिनेशन, एक तालमेल बनाया। और ख़ास बात यह भी है कि Morris Jones ने जहां इंडिया की स्टडी तो की ही, लेकिन साथ में इन्होंने अफ्रीकन नेशंस की भी स्टडी की। और स्क्रीन पर जितने भी आपको इनके मेजर वर्क्स दिखाई दे रहे हैं इनको आप अच्छे से नोट कर लें क्योंकि एग्जाम के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। और नोट करने वाली बात यह भी है कि इन्होंने इंस्टीट्यूशनल अप्रोच को यूज़ किया अपना रिसर्च करने के लिए, इंडियन पॉलिटिक्स की स्टडी करने के लिए। अब हम बात कर लेते हैं Morris Jones के कुछ इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स की। तो इनमें पहला कंसेप्ट आता है वन डोमिनेंस पार्टी सिस्टम। जी हाँ, Morris Jones ने वन डोमिनेंस पार्टी सिस्टम की बात की है, यानी कि ये कहते हैं कि आज़ादी के बाद से लेकर उन्नीस सौ सड़सठ का जो इंडिया में काल रहा है उसको इन्होंने वन डोमिनेंस पार्टी सिस्टम कहा है। और ऐसा इसलिए है क्योंकि इनकी मान्यता रही है कि उस समय भी इंडिया में मल्टीपल पार्टी सिस्टम था, लेकिन कांग्रेस ही एक ऐसी पार्टी थी जिसका पूरा वर्चस्व था इंडिया की पॉलिटिक्स के ऊपर। जिस तरह से Rajni Kothari ने इसे कांग्रेस सिस्टम कहा है, उसी तरह से इन्होंने इसे वन डोमिनेंस पार्टी सिस्टम कहा है। और नोट करने वाली बात यह भी है कि Morris Jones ऐसे पहले स्कॉलर रहे हैं जिन्होंने कांग्रेस का जो डोमिनेंस है उसको वन डोमिनेंस पार्टी सिस्टम कहा है। और नोट करने वाली बात यह भी है कि इन्होंने कांग्रेस जो पार्टी है इसको एक ओपन पॉलिटिकल पार्टी कहा है। और ऐसा इसलिए है क्योंकि इनकी ये मान्यता रही है कि कांग्रेस पार्टी एक ऐसी पार्टी थी जिसमें कोई भी व्यक्ति, चाहे किसी कास्ट का हो, क्लास का हो, जेंडर का हो, वह कांग्रेस में आ सकता था, वोट दे सकता था, पार्टिसिपेट कर सकता था। इसीलिए इन्होंने कांग्रेस पार्टी को एक ओपन पॉलिटिकल पार्टी कहा। Morris Jones का अगला कंसेप्ट आता है three idioms of Indian politics. जी हाँ, इन्होंने बात की है three idioms of Indian politics, यानी कि भारतीय राजनीति के इन्होंने तीन मुहावरों की बात की है। और ये है, इसमें जो पहला आता है वो आता है ट्रेडिशनल, दूसरा आता है मॉडर्न, तीसरा आता है सेंटली। ट्रेडिशनल की जब हम बात करते हैं तो इसमें ये कहते हैं कि कास्टिज्म, कम्युनलिज्म एंड लिंग्विज्म भारतीय जो पॉलिटिक्स है यानी कि भारतीय राजनीति है उसकी प्रमुख विशेषता है। यानी कि जो ट्रेडिशनल इंडिया है उसकी तीन प्रमुख विशेषताएं हैं, जातिवाद, संप्रदायवाद और भाषावाद। वहीं दूसरे नंबर पे आता है मॉडर्न। तो मॉडर्न में जो आती है वो आती है Indian constitution, Indian parliament, Indian judiciary, Indian bureaucracy and political parties and media.
ये कहते हैं कि जितनी भी ये सारी चीज़ें मॉडर्न में आती है ये इंडिया ने जो वेस्टर्न कंट्रीज़ है वहाँ से फॉलो किया है, वहाँ से लिया है, इसीलिए जो ये मॉडर्न इंडिया है उसकी ये प्रमुख विशेषताएं हैं। वहीं सेंटली में ये बताते हैं कि जैसे लैंड डोनेशन जो मूवमेंट चलाया गया था गांधी एंड भावे के द्वारा, उसमें ये आता है, जो कि आधारित था love, sacrifice and polity without power. यानी कि इसमें ये था कि संत सुलभ इच्छाएं थी, यानी कि संतों वाले जो काम होते हैं, महान काम होते हैं, इसमें ये चीज़ें आती है। तो बेसिकली Morris Jones ये कहते हैं कि अगर हमें भारतीय राजनीति को समझना है तो ये जो तीन चीज़ें हैं, यानी कि ट्रेडिशनल, मॉडर्न एंड जो सेंटली आइडियम है, इसको हमें समझना होगा। Morris Jones का अगला कंसेप्ट आता है बार्गेनिंग फेडरलिज्म। जी हाँ, इन्होंने जो इंडिया का फेडरलिज्म है उसको बोला है कि भाई इंडिया का जो फेडरलिज्म है वो एक बार्गेनिंग यानी कि सौदेबाजी संघवाद है। और इस तरह की जो शब्दावली है उन्होंने यूज़ की है प्लानिंग कमीशन के संदर्भ में। इनकी ये मान्यता रही है कि जब प्लानिंग कमीशन की स्थापना इंडिया में की गई थी तो उसमें जो भी स्टेट्स आते थे वे उसमें सौदेबाजी करते थे, यानी कि संघर्ष करते थे कि अधिक से अधिक उनके ही जो स्टेट है उनका डेवलपमेंट हो, उनके हितों की पूर्ति हो, जिसको कि इन्होंने बार्गेनिंग फेडरलिज्म की संज्ञा दी है। और साथ में इन्होंने पंचायती राज जो इंडिया में रहा है इसको साइलेंट रेवोल्यूशन के रूप में विचारा है। Morris Jones का अगला कंसेप्ट आता है मीडिएटिंग फ्रेमवर्क। जैसा कि मैंने पहले भी बताया था कि Morris Jones ऐसे स्कॉलर रहे हैं जिन्होंने जो प्री इंडिपेंडेंस इंडिया है और जो पोस्ट इंडिपेंडेंस इंडिया है उसकी जो इंस्टीट्यूशनल स्टडी है या फिर इंडियन पॉलिटिक्स की जो स्टडी है उसको करने के लिए एक लिंक के रूप में, एक ब्रिज के रूप में काम किया था। और इसी लिंक को, इसी ब्रिज को एक मीडिएटिंग फ्रेमवर्क कहा जाता है। तो Morris Jones कहते हैं कि जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन रहा है, इंडियन पार्लियामेंट रही है या फिर इंडियन जुडिशरी रही है, इन तीनों ने ही एक मीडिएटिंग फ्रेमवर्क के रूप में काम किया है इंडिया में, इंडिया की पॉलिटिक्स में। लेकिन किसके बीच मीडिएटिंग फ्रेमवर्क का काम किया है, तो ये है एक पहली तरफ है गवर्नमेंट और दूसरी तरफ है मूवमेंट। यानी कि Morris Jones कहते हैं कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, इंडियन पार्लियामेंट और इंडियन जो जुडिशरी है, इन्होंने इंडिया की जो गवर्नमेंट है और जो इंडिया में जो मूवमेंट्स रहे हैं उसके बीच एक मीडिएटिंग फ्रेमवर्क का काम किया है, ताकि जो मूवमेंट और गवर्नमेंट है उनके बीच क्लैश ना हो। अगले इंपॉर्टेंट स्कॉलर का नाम आता है Myron Weiner. तो सबसे पहले हमें ये समझना होता है कि Myron Weiner एक अमेरिकन पॉलिटिकल साइंटिस्ट रहे हैं जिन्होंने इंडिया सहित साउथ एशिया की स्टडी की, काफ़ी रिसर्च की और उन्नीस में ये the politics of scarcity, public pressure and political response in India नामक टाइटल में पीएचडी थीसिस लिखते हैं, जो कि इनकी एक महत्वपूर्ण रचना भी मानी जाती है। इन्होंने पॉलिटिकल कल्चर अप्रोच को अपनी राइटिंग्स में यूज़ किया और इन्होंने साउथ एशियन कंट्रीज़ की काफ़ी स्टडी की। और ख़ास बात यह है कि इन्होंने इंडिया में जो रीजनल मूवमेंट्स रहे हैं उसको इन्होंने एथनिक एंड नेटिविस्ट मूवमेंट कहा। एथनिक इसलिए कहा क्योंकि ये जातीय संघर्ष पर आधारित थे और नेटिव मूवमेंट इसलिए कहा क्योंकि यहाँ के जो मूल निवासी हैं उनके द्वारा ही इस तरह की रीजनल या फिर एथनिक मूवमेंट चलाए गए थे। और आपको स्क्रीन पर जितनी भी ये राइटिंग्स दिखाई दे रही है इनको अच्छे से आप नोट कर ले क्योंकि एग्जाम की दृष्टि से ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। अब हम बात कर लेते हैं बीनर के कुछ इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स की। तो इनमें सबसे पहला जो कंसेप्ट आता है उसका नाम है टू पॉलिटिकल कल्चर्स। तो इन्होंने बेसिकली भारत में दो प्रकार की राजनीतिक संस्कृतियों की बात की है, जिनमें पहला जो आता है वो है इलीट पॉलिटिकल कल्चर और दूसरा है मास पॉलिटिकल कल्चर। तो सबसे पहले जब हम बात करते हैं इलीट पॉलिटिकल कल्चर की, तो ये कहते हैं कि ये अर्बन इंडिया अर्थात दिल्ली जैसे शहरों में पाया जाता है, जहाँ के जो अमीर लोग हैं, इलीट लोग हैं, वे पॉलिटिक्स में पार्टिसिपेट करते हैं। वहीं ये दूसरी तरफ कहते हैं कि मास जो पॉलिटिकल कल्चर है ये विलेज इंडिया यानी कि गांव का जो भारत है, यानी कि जो ग्रामीण भारत है, वहाँ पर दिखाई देता है। वहाँ के जो आम नागरिक, गांव के नागरिक, खेती बाड़ी मजदूरी करते जो लोग हैं, वहाँ पर ये पाया जाता है। तो इस हिसाब से Myron Weiner कहते हैं कि भारत में दो प्रकार के पॉलिटिकल कल्चर पाए जाते हैं, एक इलीट पॉलिटिकल कल्चर और दूसरा मास पॉलिटिकल कल्चर। वहीं Myron Weiner का जो दूसरा कंसेप्ट रहा है इसका नाम है पॉलिटिक्स ऑफ स्कारसिटी। ये कहते हैं कि इंडिया में जो है वो पॉलिटिक्स ऑफ स्कारसिटी रही है। ख़ास तौर पे 1980 का जो दशक है वहाँ पर हमें अभाव की राजनीति दिखाई देती है। कैसे दिखाई देती है? तो इसमें ये कहते हैं कि 1980 के दशक में इंडिया में इकोनॉमिक क्राइसिस हुआ, वहीं rise of communalism, riots, violence ये चीज़ें हमने देखी। और वहीं ये कहते हैं कि instability and coalition government India में हुई, जिसकी वजह से इंडिया में 1980 और 90 के दशक में पॉलिटिक्स ऑफ स्कारसिटी पाई गई, यानी कि अभाव की राजनीति पाई गई। वहीं इनका एक इम्पोर्टेंट कंसेप्ट रहा है इंडियन पैराडॉक्स। तो इसमें ये कहते हैं कि भाई इंडिया की जो राजनीति है या फिर लोकतंत्र है उसमें हमें एक पैराडॉक्स यानी कि विरोधाभास दिखाई देता है। कैसे? तो ये कहते हैं कि एक तरफ तो हमें ये लगता है कि इंडिया की जो डेमोक्रेसी है वो सक्सेस हुई है, पॉलिटिकल मॉडर्नाइजेशन हुआ है, इकोनॉमिक रिफॉर्म्स हुए हैं, लेकिन ये कहते हैं कि दूसरी तरफ जब हम इंडियन पॉलिटिक्स को या फिर डेमोक्रेसी को देखते हैं तो वहाँ पर हमें पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी नज़र आती है, जेंडर इनइक्वालिटी नज़र आती है, पॉवर्टी और अनएम्प्लॉयमेंट जैसी कुरीतियाँ या फिर जो नेगेटिव चीज़ें हैं वो हमें दिखाई देती है। तो इसी फाइट को, इसी मुकाबले को, यानी कि दोनों तरफी चीज़ों को इन्होंने इंडियन पैराडॉक्स कहा है।
अगले स्कॉलर का नाम आता है Partha Chatterjee. Partha Chatterjee का जन्म उन्नीस सौ सैंतालीस को कलकत्ता में होता है और इनकी जो हायर एजुकेशन होती है वो बीए पॉलिटिकल साइंस में होती है, जो कि कलकत्ता यूनिवर्सिटी से होती है। वहीं उन्नीस सौ बहत्तर में इन्होंने अपनी पीएचडी कंप्लीट की यूनिवर्सिटी ऑफ रॉकचेस्टर न्यूयॉर्क से। और ख़ास बात यह भी है कि Partha Chatterjee subaltern studies collective के फाउंडर मेंबर रहे हैं और ये सब अल्टर्न स्टडीज़ से जुड़े रहे हैं। स्क्रीन पर जितने भी आपको इनके वर्क्स दिखाई दे रहे हैं इनको आप अच्छे से नोट कर लीजिए, क्योंकि एग्जाम के लिहाज से ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब हम Partha Chatterjee के जो इम्पोर्टेंट कंसेप्ट रहे हैं उसको भी हम देख लेते हैं। तो पहला जो कंसेप्ट आता है वो आता है पॉलिटिकल सोसाइटी की। Partha Chatterjee ने भारत में या फिर इंडिया जैसे जो पोस्ट कॉलोनियल देश है वहाँ पर पॉलिटिकल सोसाइटी की बात की है। तो ये कहते हैं कि इंडिया जैसे जो पोस्ट कॉलोनियल सोसाइटी है वहाँ पर दो प्रकार की सोसाइटी पाई जाती है, पहली सिविल सोसाइटी और दूसरी पॉलिटिकल सोसाइटी। तो सिविल सोसाइटी में ये कहते हैं कि जो अर्बन मिडिल क्लास है या फिर कैपिटलिस्ट क्लास है, परमानेंट जो सिटीज़न है, वे मिलकर सिविल सोसाइटी का निर्माण करते हैं, क्योंकि ये न्यू सोशल मूवमेंट या फिर मूवमेंट्स जो होते हैं उनको चलाते हैं, एक्टिविज्म करते हैं और सिविल सोसाइटी के रूप में अपने आप को ऑर्गेनाइज करते हैं। वहीं दूसरी तरफ ये कहते हैं कि पॉलिटिकल सोसाइटी में भारत जैसे देश में रूरल पीपल या फिर अर्बन जो पुअर पीपल होते हैं और जो नॉन परमानेंट सिटीजन होते हैं ये होते हैं, ये पॉलिटिकल सोसाइटी को बढ़ावा देते हैं। और ऐसा इसलिए है क्योंकि ये वोट बैंक के लिहाज से या फिर वोट के हिसाब से ये बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। हालांकि इनके अंदर इतनी चेतना नहीं होती है, इतनी पॉलिटिकल कॉन्शियसनेस नहीं होती है कि ये सिविल सोसाइटी के रूप में अपने आप को संगठित करें। वहीं Partha Chatterjee का अगला इंपॉर्टेंट कंसेप्ट रहा है डेरिवेटिव नेशनलिज्म। तो इसमें बेसिकली ये कहते हैं कि भारत जैसे जो देश है इनका जो नेशनलिज्म है ये बेसिकली डेरिवेटिव है, यानी कि डिराइव किया हुआ है, यानी कि दूसरे देशों से लिया हुआ है। भारत का जो नेशनलिज्म है वो खुद का नेशनलिज्म नहीं है, क्योंकि इन्होंने जो यूरोपियन कंट्रीज रही है वहाँ से लिया है। और साथ में ये अपने जो प्रमुख एसे जिसका नाम है हुज इमेजन कम्युनिटी, इसमें इन्होंने बेनेडिक्ट एंडरसन का जो कंसेप्ट है इमेजन कम्युनिटी है उसको भी इन्होंने क्रिटिसाइज़ किया है, जिसमें कि बेनेडिक्ट एंडरसन ने कहा था कि जो कम्युनिटी होती है वे अपने बारे में या फिर अपने जो साथी है वो ये नहीं जानते हैं कि वे कौन है, वे उनके क्या लगते हैं, बस जो नेशनलिज्म हो तो सिर्फ एक इमेजन है, एक कल्पना है, तो उसको भी ये पूरी तरह से क्रिटिसाइज़ करते हैं। नेक्स्ट स्कॉलर्स का नाम आता है Rudolph और Rudolph. तो ये बेसिकली दोनों मैरिड कपल रहे हैं जिन्होंने साथ में मिलकर इंडियन पॉलिटिक्स के ऊपर काफ़ी लिखा। तो जब हम बात करते हैं Rudolph and Rudolph की, तो सबसे पहले हमें यही समझना होता है कि ये American author, political author and political thinker रहे हैं अमेरिका से, जिन्होंने भारतीय राजनीति पर बहुत कुछ लिखा। उन्नीस सौ बावन में ये एक दूसरे के साथ शादी कर लेते हैं और दो हज़ार चौदह में इन्हें भारत का तीसरा सबसे हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड मिलता है जिसका नाम है पद्मा भूषण। और इन्होंने अपनी स्टडी करने के लिए, अपने वर्क में रिसर्च करने के लिए पॉलिटिकल सोशियोलॉजिकल अप्रोच को यूज़ किया था। और ख़ास बात यह भी है कि इन्हें India abroad friend of India award से भी सम्मानित किया जा चुका है। स्क्रीन पर आपको जितने भी इनके वर्क्स दिखाई दे रहे हैं इनको आप नोट कर लीजिए क्योंकि ये भी एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही इम्पोर्टेंट है। अब हम बात कर लेते हैं Rudolph and Rudolph के कुछ इंपॉर्टेंट की कंसेप्ट्स की। तो इनमें पहला जो कंसेप्ट आता है वो आता है tradition versus modernity. Rudolph and Rudolph कहते हैं कि जो भारतीय समाज है या फिर जो इंडियन सोसाइटी है उसकी प्रमुख विशेषता ये है कि यहाँ पर ट्रेडिशन और मॉडर्निटी एक साथ दोनों ही चीज़ें पाई जाती है। इसका मतलब ये हुआ कि ये भी कोठारी और इकबाल की तरह यही कहते हैं कि इंडिया में जो ट्रेडिशन है और मॉडर्निटी है उसके बीच एक बैलेंस पाया जाता है। तो इस तरह से रुडोल्फ कहते हैं कि जो इंडिया की जो ट्रेडिशनल वैल्यूज़ है वो तीन प्रकार की वैल्यूज़ है, जिनमें आता है caste, charismatic leadership and legal culture. तो इस तरह से ये जो कास्ट है या फिर कैरिज्मेटिक लीडरशिप है, जैसे गांधी की जो लीडरशिप थी उसको भी हम कैरिज्मेटिक कह सकते हैं, और जो लीगल कल्चर है इसको इन्होंने बेसिकली जो ट्रेडिशनल इंडिया है इसकी विशेषताएं बताई है। तो इस तरह से बेसिकली संक्षेप में हम यही कह सकते हैं कि जो Rudolph and Rudolph है कोठारी की तरह यही मानते हैं कि इंडिया में दो तरह की चीज़ें हैं, यानी कि ट्रेडिशनल इंडिया है और मॉडर्निटी यानी कि मॉडर्न इंडिया है। ट्रेडिशनल इंडिया हम ये भी कह सकते हैं कि ये गांव का भारत है यानी कि विलेज इंडिया है, और जो मॉडर्न इंडिया है वो बेसिकली अर्बन इंडिया है। रुडोल्फ्स का अगला जो कंसेप्ट है उसका नाम है India as a strong and weak state. अब ये एक कंट्राडिक्टरी या फिर जो विरोधाभासी कंसेप्ट है उसको देते हैं। क्यों ऐसा? ऐसा इसलिए क्योंकि ये कहते हैं कि भारत एक तरफ तो स्ट्रॉन्ग स्टेट है, दूसरी तरफ वीक है। अब ये किस आधार पे कहते हैं तो इसको तो हमें समझना ही होगा। तो रुडोल्फ्स कहते हैं कि भाई भारत एक वीक स्टेट है और स्ट्रॉन्ग है। क्यों है? तो ये कहते हैं कि एक तरफ भारत एक स्ट्रॉन्ग स्टेट है, दूसरी तरफ वीक है। स्ट्रॉन्ग कहते हैं ये क्योंकि ये कहते हैं कि जब हम इंडिया की पॉलिटिक्स और डेमोक्रेसी की बात करते हैं तो उसमें लार्ज मात्रा में इंडस्ट्रीज़ की स्थापना हुई है, क्रिएशन हुई है, लेस पॉलिटिकल कॉन्फ्लिक्ट रहे हैं, इकोनॉमिक रिफॉर्म्स हुए हैं और सक्सेसफुल इलेक्शंस रहे हैं। तो रुडोल्फ्स कहते हैं कि जितनी भी ये चारों चीज़ें हैं ये भारत को एक स्ट्रॉन्ग स्टेट बनाते हैं। लेकिन दूसरी तरफ ये कहते हैं कि भाई भारत जो है ना वो एक वीक स्टेट भी है। और वीक स्टेट क्यों है? क्योंकि इंडिया में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो वीक करती है, जैसे फेलियर ऑफ रूरल डेवलपमेंट यानी कि गांव का बिल्कुल भी विकास नहीं हुआ है। और इंदिरा गांधी के टाइम में जो कांग्रेस है उसने डी इंस्टीट्यूशनलाइजेशन को बढ़ावा दिया था, यानी कि मीडिया और जुडिशरी है इसके ऊपर काफ़ी पाबंदी लगाई थी। वहीं इंडिया में अनऑफिशियल जो सिविल वॉर्स है वो होते रहते हैं, कास्ट के नाम पे, क्लास के नाम पे लड़ाइयाँ होती रहती है। और ये कहते हैं कि इंडिया में जो रिलीजियस फंडामेंटलिज्म है वो भी काफ़ी इंक्रीज हुआ है, यानी कि संप्रदायवाद काफ़ी बढ़ा है। तो इस तरफ रुडोल्फ्स कहते हैं कि एक तरफ इंडिया स्ट्रॉन्ग स्टेट है, दूसरी तरफ इंडिया एक वीक स्टेट है। Rudolph and Rudolph का अगला जो कंसेप्ट है वो है डिमांड एंड कमांड पॉलिटी। ये कहते हैं कि भाई जो इंडिया जैसा देश है वहाँ की जो पॉलिटी है उसमें जो डिमांड पॉलिटी और कमांड पॉलिटी है उनके बीच एक टसल पाई जाती है, टकराव पाया जाता है। तो Rudolph and Rudolph कहते हैं कि जो इंडियन पॉलिटी है उसमें एक तरफ कमांड पॉलिटी है, दूसरी तरफ डिमांड पॉलिटी है। कमांड पॉलिटी में ये कहते हैं कि इसमें होता ये है कि जो स्टेट की हेजेमनी होती है, यानी कि स्टेट की जो पावर होती है वो सोसाइटल जो डिमांड होती है, यानी कि लोगों की जो मांगे होती है, डिमांड्स होती है, उसके ऊपर हेजेमनी कर देती है। यानी कि कमांड पॉलिटी में क्या होता है कि जो स्टेट की पावर होती है वो श्रेष्ठ होती है, सुपीरियर होती है लोगों की मांगों से, यानी कि सोसाइटल डिमांड से। वहीं दूसरी तरफ डिमांड पॉलिटी में ये कहते हैं कि इसमें जो सोसाइटल डिमांड होती है, यानी कि लोगों की जो डिमांड होती है, मांगे होती है, वो डोमिनेट करती है स्टेट को, यानी कि स्टेट अंडर होता है लोगों की डिमांड के अंतर्गत। तो ये कहते हैं कि बेसिकली इंडियन पॉलिटी में ऐसा अक्सर देखा गया है कि कभी-कभी जो कमांड पॉलिटी होती है वो हावी हो जाती है, यानी कि जो स्टेट है वो हावी हो जाता है लोगों के ऊपर, और कभी-कभी जो लोग होते हैं या उनकी जो डिमांड्स होती है वो हावी हो जाते हैं स्टेट के ऊपर, जिसको इन्होंने डिमांड पॉलिटी कहा है। तो ये कहते हैं कि बेसिकली इंडिया जैसे देश में जो कमांड पॉलिटी और डिमांड पॉलिटी है उसके बीच हमेशा से टकराव रहता है, टसल रहती है। Rudolph and Rudolph का अगला इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है बुलॉक कैपिटलिज्म। इन्होंने भारत का जो कैपिटलिज्म है या फिर इकोनॉमी है इसको बुलॉक कैपिटलिज्म कहा है। इनकी ये मान्यता रही है कि ग्रीन रेवोल्यूशन के बाद भारत में बुलॉक कैपिटलिस्ट क्लास जो है वो एमर्ज होती है और ये काफ़ी पावरफुल रही थी, क्योंकि इनकी एक तरफ जहां संख्या बहुत ज़्यादा थी वहीं दूसरी तरफ इनके पास काफ़ी ज़मीन थी, इसीलिए जो भारत का पूंजीवाद या फिर इकोनॉमी है इसके ऊपर इनका काफ़ी प्रभाव पड़ा, क्योंकि ये एक ऐसी क्लास रही है जिसने बैलगाड़ी की मदद से जो सामान है उसको एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाना, बिजनेस करना, व्यापार करना शुरू किया, जिससे कि भारत की जो इकोनॉमी है उसको काफ़ी बल मिला। तो इस तरह से इन्होंने कहा कि जो भारत की इकोनॉमी है उसको जो है ये जो बैलगाड़ी चलाने वाले लोग हैं या फिर कैपिटलिस्ट हैं उन्होंने काफ़ी शेप दिया, काफ़ी रिच किया। तो इसी वजह से इन्होंने भारत की जो इकोनॉमी है या फिर जो कैपिटलिज्म है उसको ब्लॉक कैपिटलिज्म कहा। Yogendra Yadav का जन्म उन्नीस सौ तिरसठ को हरियाणा में होता है और Yogendra Yadav एक Indian activist, psephologist, political scientist, politician and political theorist रहे हैं और 2016 में इन्होंने प्रशांत भूषण के साथ मिलकर स्वराज इंडिया की स्थापना की। और ख़ास बात यह भी है कि ये स्टडी ऑफ डेवलपिंग सोसाइटीज़ के सीनियर फेलो रहे हैं, जिसकी स्थापना Rajni Kothari ने की थी। और ये यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन के फॉर्मर मेंबर भी रहे हैं। और ख़ास बात यह है कि इन्होंने कहा कि national elections in India are derivative, यानी कि भारत में जो राष्ट्रीय चुनाव होते हैं, नेशनल इलेक्शंस होते हैं, वे डेरिवेटिव है, डिराइव किए हुए हैं, यानी कि दूसरे देशों से, पश्चिमी देशों से भारत ने लिया है। और स्क्रीन पर जितने भी आपको वर्क्स इनके दिखाई दे रहे हैं इनको आप अच्छे से नोट कर लें, क्योंकि ये भी एग्जाम के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। अब हम बात कर लेते हैं Yogendra Yadav के कुछ इम्पोर्टेंट कंसेप्ट्स की। तो इनमें सबसे पहला कंसेप्ट आता है पोस्ट कांग्रेस पॉलिटी। तो Yogendra Yadav कहते हैं कि जो थर्ड इलेक्टोरल सिस्टम रहा नाइनटीन नाइन्टीज़ के दशक में, उसकी सबसे प्रमुख विशेषता पोस्ट कांग्रेस पॉलिटी थी, क्योंकि इसमें Yogendra Yadav कहते हैं कि इसकी खास बात ये रही है कि जिन स्टेट्स में कांग्रेस का थोड़ा बहुत वर्चस्व था या जहां पर कांग्रेस का जो एक कंपटीशन होता था दूसरी पार्टीज़ के साथ, वहां पर भी जो कांग्रेस है वो एक ऐसी पार्टी रही जिसका कि गवर्नेंस से जो है वो हाथ जाता रहा, यानी कि शासन पर उसकी इतनी पकड़ नहीं रही है। तो इसी कॉन्सेप्ट को इन्होंने पोस्ट कांग्रेस पॉलिटी कहा है, यानी कि कांग्रेस के बाद जो कांग्रेस का शासन है वो उतना एफिशिएंट या फिर उतना कुशल नहीं रहा, उतना हेजेमोनिक नहीं रहा जो कि नेहरू या फिर इंदिरा के पीरियड में था। Yogendra Yadav का सेकंड इम्पोर्टेंट कंसेप्ट रहा है सेकंड डेमोक्रेटिक अपसर्ज। तो इसमें ये लिखते हैं कि जो सेकंड डेमोक्रेटिक अपसर्ज है, यानी कि दूसरा जो लोकतांत्रिक अभ्युत्थान है, वो इंडिया में 1980 के दशक में शुरू होता है, क्योंकि 1980 के दशक में इंडिया में जो खास बात रही थी वो ये रही थी कि जो पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन है लोअर क्लासेस का, जैसे एससी, एसटी, ओबीसी, उनका काफ़ी मात्रा में बढ़ा और इसी को इन्होंने जो है वो सेकंड डेमोक्रेटिक अपसर्ज कहा है। और ये कहते हैं कि जो इस तरह का जो पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन था वो जो इंडिया में पॉलिटिक्स रही उसको काफ़ी हद तक जो है बढ़ाया गया, यानी कि ये जो क्लासेस रही है जैसे कि एससी, एसटी, ओबीसी, इन तक भी जो इंडियन पॉलिटिक्स की पहुंच है वो काफ़ी बढ़ गई। या फिर हम ये भी कह सकते हैं कि जो ये एससी, एसटी और ओबीसी क्लासेस रही है ये काफ़ी जो है इंडियन पॉलिटिक्स से जुड़े, इन्होंने काफ़ी मात्रा में पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन किया, जिसको इन्होंने सेकंड डेमोक्रेटिक अपसर्ज कहा। Yogendra Yadav का थर्ड इंपॉर्टेंट कंसेप्ट रहा है थर्ड इलेक्टोरल सिस्टम। तो इस कॉन्सेप्ट को इन्होंने अपनी प्रमुख कृति जिसका नाम है electoral politics in the time of change, India's third electoral system, तो इसमें ये कॉन्सेप्ट देते हैं और कहते हैं कि इंडिया में उन्नीस सौ नवासी के बाद थर्ड इलेक्टोरल सिस्टम पाया जाता है। तो यादव कहते हैं कि इंडिया में जो फर्स्ट इलेक्टोरल सिस्टम है वो उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ सतासठ के बीच रहता है। वहीं दूसरा जो इलेक्टोरल सिस्टम है वो उन्नीस सौ सतासठ से उन्नीस सौ नवासी के बीच। वहीं इंडिया में जो थर्ड इलेक्टोरल सिस्टम है वो उन्नीस के बाद शुरू होता है। और इस थर्ड इलेक्टोरल सिस्टम की खास बात यह है कि यहाँ से ही राइज ऑफ थ्री एम हुआ, यानी कि तीन एम का उत्थान हुआ। कौन कौन से थ्री एम थे? पहला था मंडल। मंडल का मतलब है कि जो ओबीसी के लिए रिजर्वेशन की मांग है वो काफ़ी उठी, यानी कि दिया गया रिजर्वेशन उनको। और दूसरा है मंदिर। मंदिर का मतलब है कि बीजेपी ने राम रथ यात्रा शुरू की 1990 के दशक में। और तीसरा जो एम है वो है मार्केट। मार्केट का मतलब है कि इंडिया ने जो है वो एलपीजी को बढ़ावा दिया। कंचन चंद्रा की जब हम बात करते हैं तो कंचन चंद्रा एक प्रमुख राइटर रही हैं, पॉलिटिकल साइंटिस्ट रही हैं। और ख़ास बात यह है कि ये वर्तमान समय में पॉलिटिकल साइंस या फिर पॉलिटिक्स की प्रोफेसर हैं न्यूयॉर्क यूनिवर्सिटी में। और ख़ास बात यह भी है कि 2005 में इन्होंने अपनी पीएचडी की डिग्री हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से प्राप्त की। तो स्क्रीन पर जितने भी आपको वर्क्स दिखाई दे रहे हैं इनको भी आप नोट कर लें, क्योंकि एग्जाम में ये भी पूछे जाते हैं। कंचन चंद्रा का सबसे इम्पॉर्टेंट कंसेप्ट रहा है पैट्रोनेज डेमोक्रेसी की। इन्होंने 2013 में एक अपना एसे लिखा जिसका नाम है patronage democracy and ethnic politics in India. और इस एसे में इन्होंने लिखा कि इंडिया की जो डेमोक्रेसी है ये बेसिकली पैट्रोनेज टाइप की डेमोक्रेसी है, यानी कि एक संरक्षण लोकतंत्र है। संरक्षण लोकतंत्र या फिर पैट्रोनेज डेमोक्रेसी वो होती है जहाँ पे जो स्टेट होता है या फिर गवर्नमेंट होती है वो एक गार्जियन की तरह, एक संरक्षक के रूप में कार्य करता है, और जो गुड्स एंड सर्विसेज होती है उसमें स्टेट या फिर गवर्नमेंट की मोनोपोली रहती है और वो लोगों के अमंग जो गुड्स एंड सर्विसेज होती है उसको डिस्ट्रीब्यूट करता है, जिससे सरकार को भी फ़ायदा होता है वोट के रूप में। तो इसी तरह से कंचन चंद्रा ने कहा कि इंडिया में भाई एक और से पैट्रोनेज डेमोक्रेसी पाई जाती है, यानी कि इंडिया का जो लोकतंत्र है वो संरक्षी लोकतंत्र है। तो जब हम बात करते हैं Pranab Bardhan की, तो Pranab Bardhan, इनका पूरा नाम प्रणब कुमार बर्धन रहा है, जो कि एक इंडियन इकोनॉमिस्ट रहे हैं। और ख़ास बात यह है कि जो यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया रही है उसके ये सेवानिवृत्त प्रोफेसर रहे हैं इकोनॉमिक्स के। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि इन्होंने एक इंपॉर्टेंट कोटेशन दी जिसमें इन्होंने कहा कि Indian federalism is a holding together federation, not a coming together federation. और ख़ास बात यह भी है कि इंडिया में जो ग्रीन रेवोल्यूशन थी उसकी इन्होंने भरपूर आलोचना की। इन्होंने कहा कि इंडिया में जो ग्रीन रेवोल्यूशन है वो सफल नहीं रही थी बल्कि असफल रही थी। और इसकी खास बात ये थी कि ये बड़ी लिमिटेड थी, ये सिर्फ वेस्टर्न यूपी, पंजाब और हरियाणा जैसे राज्यों तक ही सीमित थी, जिसकी वजह से इन्होंने इसकी आलोचना की। और स्क्रीन पर जितने भी आपको इनके वर्क्स दिखाई दे रहे हैं इनको भी आप अच्छे से नोट कर लें, क्योंकि ये भी एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही इम्पोर्टेंट है।
अब हम बात कर लेते हैं इनके सबसे इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट जिसका नाम है डोमिनेंट क्लास कोलिजन। इन्होंने ही अपनी प्रमुख कृति political economy of development in India, जो कि उन्नीस सौ चौरासी को पब्लिश होती है, इसमें इन्होंने कहा कि इंडिया में डोमिनेंट क्लास कोलिजन पाया जाता है और इस प्रकार से इन्होंने इंडिया में तीन प्रकार की डोमिनेंट क्लासेस की बात की, जिनमें पहली आती है द कैपिटलिस्ट, दूसरी आती है रिच फार्मर्स और तीसरी आती है ब्यूरोक्रेसी। तो ये कहते हैं कि जो ये तीनों क्लासेस है इनका इंडियन पॉलिटिक्स में काफ़ी दबदबा रहता है, यानी कि Indian politics in three dominant classes से काफ़ी प्रभावित रहती है, काफ़ी इफेक्टिव रहती है। अब बारी आती है Christophe Jaffrelot की। तो जब हम बात करते हैं Christophe Jaffrelot की, तो ये फ्रेंच पॉलिटिकल फिलोसोफर रहे हैं जिनका जन्म उन्नीस सौ चौंसठ को फ्रांस के पॉइसी में हुआ था और ये एक French philosopher, political scientist, Indologist रहे हैं। ख़ास तौर पे इन्होंने साउथ एशिया, वो भी इंडिया और पाकिस्तान में काफ़ी स्टडी की। और ख़ास बात ये भी है कि ये साउथ एशियन पॉलिटिक्स और हिस्ट्री, जो कि साइंस पो पेरिस में स्थित है, वहाँ के ये प्रोफेसर हैं और ये एक पॉलिटिकल कमेंटेटर भी रहे हैं। तो स्क्रीन पे जो भी आपको इनके वर्क्स दिखाई दे रहे हैं इनको आप अच्छे से नोट कर ले, क्योंकि एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही इम्पोर्टेंट है। अब बात कर लेते हैं हम इनके सबसे इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट जिसका नाम है साइलेंट रेवोल्यूशन। तो ये कहते हैं कि इंडिया में उन्नीस सौ अस्सी और नब्बे के दशक में एक साइलेंट रेवोल्यूशन हुई थी। तो ये बेसिकली कहते हैं कि इसके अंतर्गत क्या हुआ कि जो पावर है वो अपर कास्ट जो इलीट है, यानी कि उच्च घराने के जो इलीट लोग हैं, संपत्तिशाली लोग हैं, उनके हाथों से जो पावर है वो लोअर जो मिडिल क्लास के जो लोग हैं, मिडिल क्लास या फिर जो लोअर कास्टिज है उनके जो लोग हैं उनके हाथों में पावर आ गई। यानी कि जो दलित्स है उनका पॉलिटिक्स में अब प्रभुत्व रहा, उनके हाथों में भी अब पावर आने लगी और इसी को इन्होंने इंडिया में साइलेंट रेवोल्यूशन कहा है। और इन्होंने इसका एग्जाम्पल देते हुए कहा कि जैसे कि जो इंडिया के मोस्ट पॉपुलर स्टेट्स है जैसे यूपी, बिहार, तो उसमें हमने ये देखा है कि वहाँ के जो लोअर कास्ट लीडर है तो उन्होंने जो है अपने हाथों में पावर गेन की है, उनके हाथों में सत्ता आई है, अथॉरिटी आई है। और इन्होंने कहा कि इसी को ही ट्रू डेमोक्रेटाइजेशन यानी कि सच्चा लोकतंत्र, डेमोक्रेटाइजेशन या फिर साइलेंट रेवोल्यूशन के रूप में इंडिया में देखा जा सकता है। अगले स्कॉलर का नाम आता है Paul R Brass. तो जब हम बात करते हैं Paul R Brass की, तो सबसे पहले हमें ये समझना होता है कि Paul R Brass एक जो यूनिवर्सिटी ऑफ वॉशिंगटन है वहाँ के ये political science and international relation के एक सेवानिवृत्त प्रोफेसर रहे हैं। और ख़ास बात यह है कि इन्होंने कहा कि जो इंडियन नेशनल मूवमेंट था उसमें तीन तरह की आइडियोलॉजीज पाई जाती थी, जिनमें पहली थी हिंदू नेशनलिज्म, दूसरी थी मुस्लिम सेपरेशन और तीसरी थी सेक्युलरिज्म। हिंदू नेशनलिज्म का मतलब है कि जो हिंदू विचारधारा में या फिर हिंदुइज्म में अधिक बल देते थे, फोकस करते थे, और मुस्लिम सेपरेशन का मतलब है कि जो जिन्ना जैसे विचारकों के साथ मिले थे, जो ये चाहते थे कि पाकिस्तान के लिए अलग नेशन हो, अलग लैंड हो। और सेक्युलरिज्म का मतलब है कि जो हिंदुइज्म एंड मुस्लिम दोनों को समान रूप से देखते थे। आपको स्क्रीन पर जो इनकी कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स दिखाई दे रही है, इसको आप अच्छे से नोट कर लें क्योंकि ये भी एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। अब हम बात कर लेते हैं ब्रास के इम्पोर्टेंट कंसेप्ट की, जिसका नाम है इंस्ट्रूमेंटलिज्म। तो अपनी प्रमुख कृति जिसका नाम है ethnicity and nationalism theory and comparison, जो कि 1991 में पब्लिश होती है, इसमें ये इंस्ट्रूमेंटलिज्म का कॉन्सेप्ट देते हैं और कहते हैं कि जो इंस्ट्रूमेंटलिज्म है वो एक ऐसी अवधारणा है जिसके अंतर्गत यानी कि जो एथनिसिटी है या फिर जो नेशनल आइडेंटिटीज़ है, वे जो कॉम्पिटिंग इलीट लोग होते हैं, पावरफुल लोग होते हैं सोसाइटी में, उनके हाथ में एक टूल होता है, यानी कि जो एथनिसिटी और नेशनल आइडेंटिटीज़ है उनके हाथ में ये एक इंस्ट्रूमेंट की तरह होता है, टूल की तरह होता है। और इन्हीं एथनिसिटी और नेशनल आइडेंटिटी की वजह से ये जो लोग हैं, यानी कि पावरफुल इलीट लोग हैं, ये लोगों का सपोर्ट प्राप्त करते हैं, वेल्थ प्राप्त करते हैं, स्टेटस प्राप्त करते हैं और पावर को गेन करते हैं। अगले थिंकर का नाम आता है जेम्स मैनर। तो जेम्स मैनर एक ब्रिटिश एमेरिटस प्रोफेसर रहे हैं जो कि कॉमनवेल्थ स्टडीज़ से जुड़े हैं और ये ससेक्स यूनिवर्सिटी जो कि इंग्लैंड में मौजूद है वहाँ से ये सेवानिवृत्त हुए हैं। दूसरी सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि इनको ऐसा पहला थिंकर माना जाता है जिन्होंने इंडिया में study of state politics in India को पहली बार किया। और इन्होंने ये भी कहा कि भारत में लिबरल डेमोक्रेसी नाम की कोई चीज़ नहीं पाई जाती है, क्योंकि भारत में बीजेपी पार्टी के जो नेता है वह भारत में एक नए प्रकार के नेशन या फिर स्टेट को बना रहे हैं, जो कि एक एग्जाम्पल माना जाता है कॉम्पिटिटिव अथॉरिटेरियनिज्म का। जो स्क्रीन पर आपको इनके वर्क्स दिखाई दे रहे हैं, इनको आप अच्छे से नोट कर लें। अब हम बात कर लेते हैं इनके इम्पोर्टेंट कंसेप्ट की, जिसका नाम है डेमोक्रेटिक डेवलपमेंट स्टेट, यानी कि इन्होंने भारत जैसे देश को डेमोक्रेटिक डेवलपमेंटल स्टेट कहा है। ऐसा इसलिए है क्योंकि ये कहते हैं कि जब भारत देश आज़ाद हुआ उसके बाद जो भारत में डेमोक्रेसी का इंस्टॉलमेंट हुआ, इलेक्शंस हुए, वो काफ़ी सक्सेस रहा। और इसके साथ साथ ये कहते हैं कि भारत में जिस तरह से नेहरू की अध्यक्षता में भारत ने सोशलिस्टिक पैटर्न ऑफ सोसाइटी अपनाया, लैंड रिफॉर्म्स किए, एलपीजी को बढ़ावा दिया, 5 इयर्स प्लान्स को लागू किया, वहीं सबसे बड़ी बात है कि पंचायती राज की स्थापना की गई। इसकी वजह से भारत एक डेमोक्रेटिक डेवलपमेंट स्टेट माना जा सकता है।
अगले स्कॉलर का नाम आता है सुब्रता के मित्रा। तो ये basically director and research professor रहे हैं institute of South Asian studies में, जो कि नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ सिंगापुर में लोकेटेड है। और इन्होंने एक कोटेशन दी है जिसमें इन्होंने कहा कि in India religion has emerged as the nursery of the nation with positive results for the cohesion and legitimacy of the nation. तो आप चाहे तो इस कोटेशन को याद कर सकते हैं और आपको स्क्रीन पर जितने भी इनके वर्क्स दिखाई दे रहे हैं इनको आप अच्छे से नोट कर ले। अब हम बात कर लेते हैं इनके इम्पोर्टेंट कंसेप्ट की। तो पहला कंसेप्ट आता है कंटेंशियस डेमोक्रेसी, जिसको हम हिंदी में कहते हैं विवादास्पद लोकतंत्र। तो बेसिकली इन्होंने भारत के लोकतंत्र को एक विवादास्पद यानी कि कंटेंशियस डेमोक्रेसी कहा है। ये कहते हैं कि भारतीय लोकतंत्र में या फिर पॉलिटिक्स में कभी-कभार communalism, political violence, gender inequality, defection जैसे मुद्दे दिखाई देते हैं, जो कि भारत के लोकतंत्र को एक विवादास्पद लोकतंत्र या फिर कंटेंशियस डेमोक्रेसी बना देते हैं। अगले स्कॉलर का नाम आता है सुदीप्ता कबीराज। तो जब हम बात करते हैं सुदीप्ता कबीराज की, तो सबसे पहले हमें ये पता चलता है कि ये South Asian politics and intellectual history के एक बहुत बड़े स्कॉलर रहे हैं। और ख़ास बात यह है कि ये post colonial studies and subaltern studies से जुड़े हैं। और ख़ास बात यह भी है कि इन्होंने भी Pranab Bardhan की तरह डोमिनेंट क्लास मॉडल को यूज़ किया और इन्होंने ग्रामशी का जो एक इम्पोर्टेंट नोशन रहा है जिसका नाम है पैसिव रेवोल्यूशन, उसको भी यूज़ करते हुए इसे ब्लॉक्ड डायलेक्टिक कहा। और साथ में इन्होंने ये भी कहा कि भारत जैसे देशों में पैसिव रेवोल्यूशन पाई जाती है। स्क्रीन पर जितने भी आपको इनके वर्क्स दिखाई दे रहे हैं इन्हें भी आप नोट कर लें। अब हम बात कर लेते हैं इनके इम्पोर्टेंट कंसेप्ट्स की, जिनमें पहला कंसेप्ट आता है रिविजनिस्ट थ्योरी ऑफ मॉडर्निटी। इन्होंने जो है रिविजनिस्ट थ्योरी ऑफ मॉडर्निटी दी। इन्होंने 2005 में अपना एक एसे लिखा जिसका नाम है an outline of revisionist theory of modernity, जिसमें इन्होंने कहा कि जो मॉडर्निटी या फिर मॉडर्नाइजेशन की जो थ्योरी है ये डिमांड करती है रिवीजन की, क्योंकि ये ज़रूरी नहीं है कि जिस तरह की मॉडर्निटी यूरोपियन देशों में आई उसी तरह से नॉन यूरोपियन सोसाइटीज़ में भी मॉडर्निटी आई है या फिर काम करेगी। इस तरह से ये कहते हैं कि हमें जो यूरोपियन देशों की मॉडर्निटी है वो हमें लागू नहीं करनी है नॉन यूरोपियन सोसाइटीज़ में। अगले महान स्कॉलर का नाम आता है Amartya Sen. तो Amartya Sen का जन्म 1933 को बंगाल में होता है और 1998 में ये इकोनॉमिक साइंस में अपना योगदान देने के लिए नोबेल प्राइज़ को प्राप्त कर लेते हैं। और ख़ास बात यह है कि इन्होंने एचडीआई अर्थात ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में भी काफ़ी मदद की है। और 2012 में ये ऐसे पहले नॉन अमेरिकन बन जाते हैं जो नेशनलिस्ट या फिर नेशनल ह्यूमनिस्टिक अवार्ड को प्राप्त करते हैं।
और ख़ास बात यह है कि इन्होंने कहा कि अगर हमें पॉवर्टी को परिभाषित करना है तो इसका मतलब होता है लैक ऑफ इनकम, यानी कि लोगों के पास अगर इनकम नहीं है, बहुत इनकम है या फिर इनकम के साधन नहीं है, तो उसको हम पॉवर्टी के रूप में परिभाषित कर सकते हैं। स्क्रीन पर आपको जितने भी इनके वर्क्स दिखाई दे रहे हैं इनको आप अच्छे से नोट कर ले, क्योंकि ये सारे एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है और कई बार एग्जाम में पूछे भी गए हैं। अब हम बात कर लेते हैं इनके इम्पोर्टेंट कंसेप्ट्स की। तो पहला कंसेप्ट आता है डेवलपमेंट एज फ्रीडम, यानी कि विकास को इन्होंने स्वतंत्रता के रूप में देखा है। ये कहते हैं कि लोगों के लिए फ्रीडम का होना बहुत ज़रूरी है अगर देश का या फिर स्टेट का और लोगों का डेवलपमेंट करना है। और ये कहते हैं कि ये बात बिल्कुल गलत है कि जब हम ये कहते हैं कि इकोनॉमिक जो डेवलपमेंट होता है उसी से ही डेमोक्रेसी का डेवलपमेंट होता है और लोगों को फ्रीडम मिलती है। ये कहते हैं कि जो फ्रीडम है उसका जो मीनिंग है वो ब्रॉड है, यानी कि फ्रीडम में कुछ बातें शामिल होती है, जैसे पहला है हेल्थ केयर, दूसरा है एजुकेशन, तीसरा है इक्वालिटी, चौथा है पॉलिटिकल डिसेंट और पांचवा है इकोनॉमिक मार्केट। यानी कि जो ये पांच बातें हैं इन्हीं पांच बातों से मिलकर फ्रीडम बनती है। तो लोगों के लिए फ्रीडम का होना बहुत ज़रूरी है, तभी जाके डेवलपमेंट हो सकती है। Amartya Sen का दूसरा इम्पोर्टेंट कंसेप्ट है आइडिया ऑफ जस्टिस, और ये कहते हैं कि जो जस्टिस का विचार है वो दो चीज़ों से मिलकर बनता है। पहला है नीति, दूसरा है न्याय। नीति का मतलब है रूल्स एंड इंस्टीट्यूशंस, यानी कि जो इंस्टीट्यूशंस होते हैं, जुडिशियल इंस्टीट्यूशंस होते हैं, उनके द्वारा जो रूल्स बनाए जाते हैं, लॉज बनाए जाते हैं, उसे हम नीति कहते हैं। और न्याय का मतलब होता है कि जो रियलाइजेशन ऑफ रूल्स है, यानी कि जब लोग ये समझते हैं कि रूल्स और लॉज उनके लिए बने हैं तो उसे हम न्याय कहते हैं। तो बेसिकली ये कहते हैं कि भाई जो जस्टिस है वो तभी पॉसिबल है अगर हम कुछ चीज़ों को रिमूव कर देते हैं सोसाइटी से। जैसे अगर अनइक्वल एक्सेस ऑफ रिसोर्सेज हो रहा है तो उसको हमें रिमूव करना होगा, पॉवर्टी है उसको हमें रिमूव करना होगा, और हमारा जो अनजस्ट वर्ल्ड है उसको हमें कम से कम अनजस्ट करना होगा, यानी कि उसे जस्ट बनाना होगा। जब ये सारी चीज़ें होगी तभी जाकर जो जस्टिस है वो कायम रहेगा, ना केवल एक स्टेट के अंदर बल्कि over the world. Amartya Sen का अगला इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट है आइडिया ऑफ कैपेसिटी। तो बेसिकली Amartya Sen कहते हैं कि जो कैपेसिटी की अप्रोच है या मान्यता है या दृष्टिकोण है, ये बेसिकली अपने अंतर्गत एक नैतिक मान्यता को रखता है, यानी कि मॉरलिटी के बेस पे है। और ये कहते हैं कि अगर हमें कैपेबिलिटी को समझना है तो दो तरीकों से समझ सकते हैं। पहला है कि एक तो कि जो फ्रीडम है वो इम्पॉर्टेंट होती है वेलबींग के लिए, यानी कि लोगों के कल्याण के लिए, जिसकी कि मॉरल इम्पोर्टेंस होती है। और दूसरा ये कहते हैं कि जो वेलबींग है उसको जो है हमें जो लोगों की कैपेबिलिटीज़ है और लोग किस तरह से फंक्शन करते हैं, कार्य करते हैं, उसके अनुसार हमें समझना चाहिए। और कैपेबिलिटीज़ का इनका मतलब ये है कि जब लोगों की लाइफ इम्प्रूव होती है, यानी कि लोग अच्छे तरीके से लाइफ जीते हैं, वेलबींग होता है, उनकी लिटरेसी रेट बढ़ती है और उनके पास आय या फिर इनकम के जो सोर्सेज है वो काफ़ी बढ़ते हैं, अच्छे तरीके से वे इनकम प्राप्त करते हैं। तो ऐसी स्थिति को ही जो Amartya Sen हैं उन्होंने आइडिया ऑफ कैपेबिलिटी कहा है। इनका अगला इम्पोर्टेंट कंसेप्ट है इंस्ट्रूमेंटल फ्रीडम, यानी कि ये कहते हैं कि जो फ्रीडम है वो एक इंस्ट्रूमेंट के रूप में, यानी कि एक औजार के रूप में, एक साधन के रूप में काम करता है। और इन्होंने कहा है कि जो फ्रीडम होती है वो पांच प्रकार की होती है, जिनमें पहली आती है पॉलिटिकल फ्रीडम, दूसरी आती है इकोनॉमिक फ्रीडम, तीसरी आती है सोशल अपॉर्चुनिटीज़, चौथी आती है ट्रांसपेरेंसी और पांचवी आती है प्रोटेक्टिव सिक्योरिटी। तो ये कहते हैं कि ये जो पांच चीज़ें हैं ये मिलकर ही फ्रीडम को पूरा करती हैं। तो इस प्रकार से जो फ्रीडम होती है वो बेसिकली इंस्ट्रूमेंट यानी कि साधन के रूप में काम करती है। वहीं अगला इनका इम्पोर्टेंट कंसेप्ट है वुमेन एम्पावरमेंट। तो बेसिकली Amartya Sen कहते हैं कि महिलाओं की कैपेबिलिटी को भी हमें इम्प्रूव करना होगा, यानी कि जो जेंडर इक्वालिटी है उसको बढ़ावा देना होगा, इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ की ये बात करते हैं और ये कहते हैं कि जो वुमेन लिटरेसी रेट है उसको भी हमें बढ़ाना होगा और साथ में जो पॉलिटिक्स है या फिर जो पॉलिसी मेकिंग या डिसीजन जो मेकिंग प्रोसेस है उसमें भी महिलाओं की पार्टिसिपेशन को बढ़ाना होगा। इसी प्रकार से इन्होंने फेमसली कहा भी था, जिस कोटेशन को आपको अच्छे से याद रखना है। तो ये कहते हैं कि more than 100 million women are missing over the world, मतलब 100 मिलियन से ज़्यादा महिलाएं पूरी दुनिया में मिस है, गायब है। मिसिंग का मतलब यहाँ पे ये है कि 100 मिलियन से ज़्यादा महिलाएं ऐसी है जो घर के कामकाज तक सीमित है, जिनकी पब्लिक स्फेयर में, जॉब में, डिसीजन मेकिंग में कोई भी या किसी भी प्रकार की पार्टिसिपेशन नहीं है। अगले महान स्कॉलर का नाम आता है एम एन श्रीनिवास। तो जब हम इनकी बात करते हैं तो ये एक बहुत बड़े इंडियन सोशियोलॉजिस्ट रहे हैं, एंथ्रोपोलॉजिस्ट रहे हैं और ये जाने जाते हैं कास्ट पर रिसर्च करने के लिए, कास्ट सिस्टम का अध्ययन करने के लिए, सोशल स्ट्रेटिफिकेशन के लिए, संस्कृताइजेशन, वेस्टर्नाइजेशन और इनकी प्रमुख थ्योरी डोमिनेंट कास्ट के लिए। 1977 में इन्हें पद्मा भूषण मिलता है, जो कि भारत का थर्ड नंबर का सिविल अवार्ड माना जाता है। और ख़ास बात यह भी है कि इन्होंने कर्नाटका के एक विलेज जिनका नाम रामपुरा है, वहाँ पर इन्होंने कास्ट सिस्टम की केस स्टडी की, जो कि बाद में द रिमेंबर्ड विलेज के रूप में पब्लिश हुआ। और स्क्रीन पर जितने भी आपको इनके वर्क्स दिखाई दे रहे हैं इनको आप अच्छे से नोट कर लें, क्योंकि एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही इम्पोर्टेंट है।
अब हम बात कर लेते हैं इनके इम्पोर्टेंट कंसेप्ट की। तो सबसे पहला कंसेप्ट आता है डोमिनेंट कास्ट। इन्होंने ये कहा है कि जो ब्राह्मण्स है वो एक डोमिनेंट कास्ट है क्योंकि ये इकोनॉमिकली, स्पिरिचुअली और पॉलिटिकली दूसरी जो कास्टेज है इंडिया में उनसे काफ़ी रिच है, काफ़ी सुपीरियर है। और दूसरी बात ये है कि जो ब्राह्मण है वो डोमिनेंट कास्ट इसलिए है क्योंकि विलेज और जो विलेज सिस्टम है वो उन्हीं कास्टेज यानी कि जो ब्राह्मण्स हैं उनके द्वारा ही रन किया जाता है। विलेज जो सिस्टम है या फिर विलेज जो व्यवस्था है उसको चलाया जाता है, मेंटेन किया जाता है। वहीं एम एन श्रीनिवास का दूसरा इम्पोर्टेंट कंसेप्ट रहा है संस्कृताइजेशन। इनकी प्रमुख रचना जो कि 1971 में पब्लिश होती है जिसका नाम है social change in modern India, उसमें ये कहते हैं कि संस्कृताइजेशन एक ऐसा प्रोसेस है जिसके अंतर्गत जो लोअर कास्टिज है वे कलेक्टिवली यानी कि सामूहिक रूप से जो अपर कास्टिज है यानी कि जो ब्राह्मण्स हैं उनकी जो प्रैक्टिसेस होती है, उनके जो नॉर्म्स बिलीफ होते हैं उनको अडॉप्ट करते हैं। इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि संस्कृताइजेशन एक ऐसा प्रोसेस है जिसके द्वारा जो लोअर कास्टिज है या फिर ट्राइबल जो कम्युनिटी है, लो कास्टिज है, वे क्या करती हैं कि अपनी जो चीज़ें हैं उनको चेंज कर देती है, अपने जो उनके पर्सनल लॉज होते हैं, ट्रेडिशंस होती है, उसको चेंज करके जो हायर कास्टिज होती है, हाई कास्ट होती है, ख़ासतौर पे जो ब्राह्मण्स हैं उनके कस्टम्स, रिचुअल्स, आइडियोलॉजीज़ और वे ऑफ लाइफ को अपनाते हैं। जिस तरह से हाई कास्ट अपनाती है उसी तरह उनको भी फॉलो करती है। वहीं एम एन श्रीनिवास का अगला इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट रहा है वेस्टर्नाइजेशन। तो इसमें ये कहते हैं कि वेस्टर्नाइजेशन बेसिकली एक ऐसी शब्दावली है जिसके अंतर्गत जो ब्रिटिश लोग हैं उन्होंने भारत की जो सोसाइटी और कल्चर है उसको चेंज किया और अपनी जो सोसाइटी है यानी कि उनके जो वैल्यूज़ है, कल्चर है, उसको इंडिया में अडॉप्ट किया और अपनी तरह ही उन्होंने बनाने की कोशिश की। ये कहते हैं कि टेक्नोलॉजी के द्वारा, इंस्टीट्यूशंस के द्वारा आइडियोलॉजीज़ एंड वैल्यूज़ को थोप कर इंडिया में जो वेस्टर्न वैल्यूज़ है, कल्चर है, उसको थोप कर इंडिया को भी वेस्टर्न देशों की तरह ही बनाने का प्रयास किया गया, जिसे हम वेस्टर्नाइजेशन कहते हैं। अगले स्कॉलर का नाम आता है जी एस घुरिये। तो ये इंडियन सोशलिस्ट रहे हैं और ख़ास बात यह है कि इनको इंडियन जो सोशियोलॉजी है या फिर सोशियोलॉजी इन इंडिया है उसके फाउंडर या फिर फादर के रूप में रिगार्ड किया जाता है। और ख़ास बात यह भी है कि 1924 में ये ऐसे दूसरे पर्सन बने जिन्होंने यूनिवर्सिटी ऑफ बॉम्बे की जो सोशियोलॉजी डिपार्टमेंट है उसको हेड किया। स्क्रीन पर आपको जितने भी इनके वर्क्स दिखाई दे रहे हैं इनको आप अच्छे से नोट कर लें। अब हम बात कर लेते हैं इनके इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट की। तो इनका इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट रहा है कास्ट पेट्रियटिज्म, यानी कि ये कहते हैं कि इंडिया में कास्ट पेट्रियटिज्म पाया जाता है, यानी कि लोग जिस कास्ट से बिलोंग करते हैं उसके प्रति उनकी जो पेट्रियटिज्म है वो देखी गई है, जो कि उनके अंदर एक कास्ट सॉलिडेरिटी की भावना को बढ़ाता है। जिस तरह से इन्होंने कोट भी किया है, ये कहते हैं कि it is the spirit of caste patriotism which engenders opposition to other castes and creates an unhealthy atmosphere for the growth of national consciousness. तो ये जो कास्ट पेट्रियटिज्म है या फिर जो कास्ट सॉलिडरिटी है, इसको बेसिकली ये नेगेटिव रूप में देखते हैं। अगले स्कॉलर का नाम आता है सुहास पालशिकर। तो जब हम इनकी बात करते हैं तो ये एक Indian academic, social and political theorist रहे हैं। और ख़ास बात यह है कि जो पुणे में जो यूनिवर्सिटी है जिसका नाम सावित्रीबाई फुले पुणे यूनिवर्सिटी, उसके पॉलिटिकल साइंस डिपार्टमेंट में ये प्रोफेसर हैं। और ख़ास बात यह भी है कि जो स्टडीज़ इन इंडियन पॉलिटिक्स रही है उसके ये चीफ एडिटर भी रहे हैं। और ख़ास बात यह भी है कि जो लोकनीति प्रोग्राम है ऑन कंपैरेटिव पॉलिटिक्स, जिसको हम सी एस डी एस के नाम से भी जानते हैं, उसके ये को डायरेक्टर रहे हैं। स्क्रीन पर आपको जो इनके वर्क्स दिखाई दे रहे हैं इनको भी आप अच्छे से नोट कर लें। अब हम बात कर लेते हैं इनके कंसेप्ट की। तो पहला कंसेप्ट आता है पॉलिटिक्स ऑफ कंसेंसस, यानी कि डेमोक्रेटिक कंसेंसस। तो बेसिकली ये इंडिया में बात करते हैं कि भाई पॉलिटिक्स या फिर जो डेमोक्रेसी है उसमें कंसेंसस पाया जाता है। तो ये कहते हैं कि इंडिया में क्योंकि मास पार्टिसिपेशन बढ़ा है इसीलिए डेमोक्रेटिक या फिर पॉलिटिकल कंसेंसस पाया जाता है। ये कहते हैं कि इंडिया में जो मास पार्टिसिपेशन है वो दोनों ही लेवल अर्थात पॉलिटिकल एजेंडा के रूप में, पॉलिटिकल एजेंडा का मतलब ये है कि जो वोट बैंक के रूप में भी लोगों का पार्टिसिपेशन होता है और दूसरा है डिसीजन मेकिंग प्रोसेस के रूप में भी लोग पार्टिसिपेट करते हैं। तो इस तरह से बेसिकली ये कहते हैं कि इंडिया में डेमोक्रेटिक कंसेंसस या फिर पॉलिटिक्स ऑफ कंसेंसस पाई जाती है। इनका दूसरा इम्पोर्टेंट कंसेप्ट रहा है डेरिवेटिव नेशनल इलेक्शन, यानी कि ये भी यादव की तरह यही कहते हैं कि भारत का जो नेशनल इलेक्शन का प्रोसेस है वो अपना नहीं है बल्कि ये डिराइव किया हुआ है, लिया हुआ है, यानी कि ये वेस्टर्न वर्ल्ड से डिराइव की हुई अवधारणा है। वहीं इनका तीसरा इम्पोर्टेंट कंसेप्ट रहा है dominant polity of the BJP. ये कहते हैं कि जो आज की जो पॉलिटी है भारत की उसको कहीं ना कहीं बीजेपी डोमिनेट कर रही है। और ये कहते हैं कि जो मोदी के अंडर है बीजेपी ने इंडियन पॉलिटिक्स को काफ़ी डोमिनेट किया है। और ये कहते हैं कि जो अभी छः साल जो बीजेपी के हुए हैं जिसके अंतर्गत मोदी ने देश का नेतृत्व किया है उसने काफ़ी हद तक जो है भारतीय राजनीति को डोमिनेट किया है, जिसको कि हम मोदी रिजीम कह सकते हैं। और ख़ास बात ये भी है कि ये कहते हैं कि बीजेपी ने इंडिया में पॉपुलिज्म यानी कि लोक लिभावनवाद और अथॉरिटेरियनिज्म यानी कि सत्तावाद को काफ़ी बढ़ावा दिया है। यानी कि जिस मास रिजीम की या फिर जो डायरेक्ट डेमोक्रेसी, पीपल डेमोक्रेसी की बात हम करते हैं वो कहीं ना कहीं इंडिया में अभाव में रही है मोदी के राज में या फिर बीजेपी की गवर्नमेंट में।
अब हम बात कर लेते हैं जोया हसन की। तो Zoya Hasan basically Indian academic political scientist रही है, जो कि जेएनयू यानी कि जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय में former dean of school of social science रही है और फॉर्मर पॉलिटिकल साइंस की प्रोफेसर रही है। इनकी एजुकेशन अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से हुई है और ख़ास बात यह है कि इन्होंने बीजेपी को एक एथनिक पार्टी माना है जो कि हिंदू एथनिसिटी एंड नेशनलिज्म को ही बढ़ावा देती है। स्क्रीन पर आपको जितने भी इनके वर्क्स दिखाई दे रहे हैं आप इनको अच्छे से नोट कर लें, क्योंकि एग्ज़ाम के लिए ये भी बहुत ही इम्पोर्टेंट है। अब हम बात कर लेते हैं इनके इम्पोर्टेंट कंसेप्ट्स की। तो पहला कंसेप्ट आता है हिंदू अथॉरिटेरियनिज्म, यानी कि ये कहते हैं कि जो बीजेपी का जो रूल है, शासन है मोदी के नेतृत्व में, वो बेसिकली हिंदू अथॉरिटेरियनिज्म है, यानी कि हिंदू सत्तावाद है जिसमें बीजेपी अपनी मनमानी करती है। इसमें इन्होंने लिखा भी है कि abrogation of article 370 and article 35A and enactment of the Citizenship Amendment Act 2019 is a vision of Hindu state. इसका मतलब ये है कि ये ब्लेम कर रही है कि बीजेपी ने जो आर्टिकल 370 को हटाया और 35A को हटाया और साथ में जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट है उसको लागू किया, वो बेसिकली एक ऐसा विजन है बीजेपी का जिसके अंतर्गत वे भारत को एक हिंदू स्टेट बनाना चाहते हैं। अगले स्कॉलर का नाम आता है नीरा चंदोक। तो बेसिकली इनका जन्म उन्नीस सौ सैंतालीस को होता है और ये प्रोफेसर रही है पॉलिटिकल साइंस की यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली में। और ख़ास बात ये भी है कि ये जानी मानी फेलो रही है centre for equity studies New Delhi में। और ये भी एक इम्पोर्टेंट बात है कि ये डायरेक्टर रही है developing countries research centre at the University of Delhi. और इन्होंने जो रिसर्च किया और जिस रिसर्च में इन्होंने स्टडी की वो है civil society, democracy and rights. इनके कुछ इम्पोर्टेंट वर्क्स रहे हैं जिन्हें आप अच्छे से याद कर लें क्योंकि ये कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं। तो आप स्क्रीनशॉट लेके या फिर वीडियो को पॉज करके आप इन्हें नोट कर सकते हैं। नीरा चंदोक का एक इम्पोर्टेंट की कंसेप्ट रहा है जिसका नाम है return of the one dominance party. इन्होंने 17 जून 2014 को एक इम्पोर्टेंट आर्टिकल लिखा जो कि जे एस स्टोर में पब्लिश होता है, जिसका नाम है India 2014 return of the one party dominant system. तो बेसिकली इस आर्टिकल में ये कहती है कि जिस वन डोमिनेंस पार्टी सिस्टम की शुरुआत आज़ादी के बाद कांग्रेस ने शुरू की थी वो 2014 में बीजेपी के रूप में वापस रिटर्न हुआ है, यानी कि बीजेपी मोदी के नेतृत्व में सत्ता में आने से भारत में फिर से एक बार वन डोमिनेंस पार्टी सिस्टम हुआ है।
तो बेसिकली यही इसमें ये कहना चाह रही है कि जो नेशनल इलेक्शन हुए थे 2014 के, उसमें बीजेपी ने जो एक महान या फिर विशालकाय जीत प्राप्त की, वो दर्शाता है कि इंडिया में वन डोमिनेंस पार्टी सिस्टम की शुरुआत हुई है, क्योंकि दूसरी जो पार्टीज़ थी कांग्रेस जैसी पार्टीज़, उनका बुरा हाल हुआ, बुरी तरह से पराजय हुए, जिसको कि इन्होंने बताया कि इंडिया में 2014 के इलेक्शन में वन डोमिनेंस पार्टी सिस्टम की शुरुआत हुई है। अगले स्कॉलर का नाम आता है गुनर मिर्डल का। तो ये बेसिकली स्वीडिश इकोनॉमिस्ट रहे हैं और इनके बारे में खास बात ये है कि 1974 में इन्हें फ्रेडरिक हायक के साथ नोबेल प्राइज़ दिया गया था और ये दिया गया था इन्होंने मनी एंड जो इकोनॉमिक थ्योरी है, यानी कि इकोनॉमिक फील्ड और मनी की फील्ड में योगदान देने के लिए इन्हें ये नोबेल प्राइज़ दिया गया था। तो स्क्रीन पर आपको जितने भी इनके इम्पोर्टेंट वर्क्स दिखाई दे रहे हैं, इनको आप अच्छे से नोट कर लें, ये भी एग्जाम की दृष्टि से बहुत इम्पोर्टेंट है। अब हम बात कर लेते हैं इनके इम्पोर्टेंट कंसेप्ट की। तो पहला कंसेप्ट आता है सॉफ्ट स्टेट। ये कहते हैं कि इंडिया एक सॉफ्ट स्टेट रहा है और ऐसा इसलिए है क्योंकि ये कहते हैं कि जब भारत को आज़ादी मिली तो उसके बाद भारत ने अपना डेवलपमेंट करने के लिए कुछ सॉफ्ट रिफॉर्म की, यानी कि ग्रेजुअल जो रिफॉर्म्स है वो किए, इवोल्यूशनरी रिफॉर्म किए, जैसे five year plans, land reforms, green revolution, industrialisation, LPG. तो ये जितने भी ये रिफॉर्म्स थे या स्टेप थे, ये इवोल्यूशनरी थे, यानी कि सॉफ्ट रिफॉर्म थे, ना कि रेवोल्यूशनरी रिफॉर्म थे चाइना की तरह। तो इस वजह से इन्होंने कहा कि भारत एक सॉफ्ट स्टेट माना जा सकता है। अगले की स्कॉलर का नाम आता है ग्रैनविले ऑस्टिन। तो Granville Austin basically American historian रहे हैं, जिसके आधार पर इन्होंने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की काफ़ी स्टडी की और 2011 में इसी इनके एफर्ट को देखते हुए भारतीय सरकार ने पद्मश्री अवार्ड से इन्हें सम्मानित किया, जिसे कि इंडिया का फोर्थ हाईएस्ट सिविलियन ऑनर के रूप में माना जाता है। इन्होंने एक इम्पोर्टेंट कोट दिया जिसमें इन्होंने कहा कि the constituent assembly was one party body in an essentially one party country, the assembly was the Congress and Congress was India. तो ये कोटेशन बेसिकली बहुत इम्पोर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछी भी गई है और पूछी भी जा सकती है, इसीलिए इसको अच्छे से नोट कर लें। साथ में इन्होंने ये भी कहा कि नेहरू, पटेल, प्रसाद एंड आज़ाद ये ऑलिगार्किकल एग्जाम्पल रहे हैं असेंबली में, यानी कि जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी उसमें नेहरू, पटेल, प्रसाद और आज़ाद एक और से अल्पतंत्र यानी कि इलीट फैमिली से आते हैं, ऑलिगार्किकल एग्जाम्पल रहे हैं।
और साथ में इन्होंने स्टेट डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स को कहा सोल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, और इन्होंने एक कोट दी जिसमें इन्होंने कहा कि Indian constitution is the document of the social revolution, यानी कि जो भारतीय संविधान है उसकी वजह से भारत में सामाजिक क्रांति आ सकती है, यानी कि उसका एक बहुत बड़ा ये डॉक्यूमेंट है, दस्तावेज है। और इन्होंने एक इम्पोर्टेंट कोटेशन दी जिसमें इन्होंने कहा कि directive principles of state policy are the conscience of the constitution which embody the social philosophy of the constitution. ये कोटेशन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप अच्छे से याद रख लें। आपको जो स्क्रीन पर इनके वर्क्स दिखाई दे रहे हैं इनको भी आप अच्छे से नोट कर लें। अब हम बात कर लेते हैं इनके इम्पोर्टेंट कंसेप्ट की। तो पहला कंसेप्ट आता है कोऑपरेटिव फेडरलिज्म। तो बेसिकली इन्होंने कहा है कि इंडिया में कोऑपरेटिव फेडरलिज्म पाया जाता है, और ऐसा इसलिए है क्योंकि इंडिया में जो यूनियन और स्टेट्स हैं उनके बीच बड़ी मात्रा में कोऑपरेशन पाया जाता है, सहयोग पाया जाता है। इसीलिए इन्होंने कहा कि भारत का जो फेडरलिज्म है, संघवाद है, वो एक बेसिकली कोऑपरेटिव या फिर सहयोगात्मक संघवाद है। वहीं इनका दूसरा इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट रहा है जिसमें ये कहते हैं कि जो इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन है वो एक सीमलेस वेब है, यानी कि अखंड जाल है। तो बेसिकली जो ऑस्टिन है वो ये कहते हैं कि भारत का कॉन्स्टिट्यूशन एक सीमलेस वेब है, और ऐसा इसलिए है क्योंकि जो इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन है इसने पूरे भारत को कंसोलिडेशन यानी कि एकीकृत करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। और साथ में जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है ये सोशल रेवोल्यूशन का इंडिया में एक बहुत बड़ा डॉक्यूमेंट है, बहुत बड़ा सोर्स है। तो इसी तरह से इन्होंने कहा कि भारतीय जो संविधान है उसके बेसिकली तीन गोल है। पहला नेशनल यूनिटी, दूसरा डेमोक्रेसी और तीसरा सोशल रेवोल्यूशन। तो इन्हीं तीन जो गोल है उसी की वजह से जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है उसको सीमलेस वेब के रूप में देखा जा सकता है। अगले स्कॉलर का नाम आता है Ashutosh Varshney, जिनका जन्म उन्नीस सौ सत्तावन को होता है। तो बेसिकली Ashutosh Varshney political science के प्रोफेसर रहे हैं ब्राउन यूनिवर्सिटी में, जो कि अभी भी कार्यरत हैं। और दूसरी खास बड़ी बात यह है कि इन्होंने कहा कि जो आफ्टर इंडिपेंडेंस है, जो इंडिया है, उसने जो पॉवर्टी को रिमूव किया उसको दो तीन तरीकों से रिमूव किया। जैसे पहला जो है वो है हैवी इंडस्ट्रीज़, यानी कि भारत ने इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की शुरुआत की, जिसके अंतर्गत भारत ने जो बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज़ है उसको स्थापित किया। दूसरा फॉरेन एड, मतलब विदेशों से भारत ने सहायता ली। और तीसरा है हाई टैक्सेशन, यानी कि भारत ने आज़ादी के बाद रिफॉर्म करने के लिए, डेवलपमेंट करने के लिए, पॉवर्टी को दूर करने के लिए हाई टैक्सेशन लगाया। वहीं खास बात यह भी है कि इन्होंने कहा है कि India is becoming more democratic, यानी कि ये कहते हैं कि इंडिया में जो नेशनल इलेक्शंस है वो काफ़ी सक्सेसफुल रहे हैं, जिसकी वजह से इंडिया मोर डेमोक्रेटिक हो रहा है। और ख़ास बात ये भी है कि इन्होंने ये कहा है कि भारत में अगर नेशन बिल्डिंग करना है या राष्ट्र निर्माण करना है तो उसके दो विचार हैं। पहला जो आइडिया है वो है मेल्टिंग पॉट और दूसरा जो आइडिया है वो है सैलेड पॉट। तो ये कहते हैं कि मेल्टिंग पॉट में जो चीज़ें होती हैं यानी कि जितनी भी डाइवर्सिटीज़ होती हैं वे ज़्यादा देर तक नहीं रहती है और वहाँ पे सिर्फ एक ही जो आइडेंटिटी होती है वो अस्तित्व में रहती है, जबकि दूसरी तरफ जो सैलेड पॉट है उसमें सभी डाइवर्सिटीज़ यानी कि विविधताएं साथ में अस्तित्व में रहती है। तो ये कहते हैं कि जब हम भारत की बात करते हैं तो भारत के लिए जो सेकंड ऑप्शन है यानी कि सैलेड पॉट का जो मॉडल है वो काफ़ी कारगर साबित हो सकता है, क्योंकि भारत एक विविधतामयी देश है जहाँ पर अनेकों जातियाँ अनेकों धर्म पाए जाते हैं, इसीलिए भारत जैसे देश के लिए सैलेड पॉट काफ़ी इम्पोर्टेंट है। वहीं ये ये भी कहते हैं कि इंडिया में लीडरशिप क्राइसिस रहा है, यानी कि इंडिया के पास अच्छे नेता का अभाव पाया गया है। आपको स्क्रीन पर इनके जो भी इम्पोर्टेंट वर्क्स दिखाई दे रहे हैं इनको आप अच्छे से नोट कर लें, क्योंकि एग्जाम के लिए ये भी ज़रूरी है। अगले इम्पोर्टेंट स्कॉलर का नाम है Sunil Khilnani, जिनका जन्म 1960 को होता है। ये बेसिकली प्रोफेसर रहे हैं पॉलिटिकल साइंस के और डायरेक्टर रहे हैं King's College London India Institute के, जो कि अभी वर्तमान समय में भी है। और ख़ास बात यह है कि ये जाने जाते हैं एक इम्पोर्टेंट आइडिया के लिए जिसका नाम है द आइडिया ऑफ इंडिया। और 2005 में इंडियन गवर्नमेंट ने इन्हें भारतीय प्रवासी सम्मान यानी कि प्रवासी भारतीय सम्मान से नवाजा, सम्मानित किया। और ख़ास बात यह है कि इन्होंने कहा है कि विलेज ऑर्डर वॉज चेंज्ड, यानी कि आज़ादी के बाद पोस्ट इंडिपेंडेंस भारत का जो विलेज ऑर्डर रहा है वो काफ़ी चेंज हुआ है, वहाँ पर काफ़ी मॉडर्नाइजेशन, काफ़ी चेंज आया है। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो आपको वर्क्स दिखाई दे रहे हैं इनको आपको अच्छे से याद रखना है, क्योंकि सारे के सारे वर्क्स ये बहुत ही इम्पोर्टेंट हैं। तो बेसिकली अब हम इनके कुछ इम्पोर्टेंट आइडियाज़ को डिस्कस कर लेते हैं, जिनमें पहला आइडिया आता है द आइडिया ऑफ इंडिया। तो बेसिकली जो इनकी प्रमुख कृति है द आइडिया ऑफ इंडिया, जो कि 1997 में पब्लिश होती है, इसमें ये लिखते हैं कि establishment of democracy in India is the great experiment after American and French revolution. और इसी कोटेशन के ऊपर जो इनका आइडिया है, आइडिया ऑफ इंडिया, वो आधारित है। और इसमें ये जो आगे चलकर कहते हैं कि जो डेमोक्रेसी है यानी कि democracy is most effective when it presented into our social structure. तो बेसिकली ये कहते हैं कि भाई जब सोशल स्ट्रक्चर में डेमोक्रेसी आती है, यानी कि जो समाज के लोग हैं जब वहाँ तक लोकतंत्र की पहुँच होती है तब जाकर ही मोस्ट इफ़ेक्टिव होती है, प्रभावशाली होती है डेमोक्रेसी या फिर लोकतंत्र। और साथ में इन्होंने ये भी कहा है कि जो भारत में आइडिया है, यानी कि the India the idea of India है, उसकी खास बात ये रही है कि इंडिपेंडेंस के बाद भारत ने इसी सोशल स्ट्रक्चर को गेन किया है, यानी कि समाज के जो वर्ग हैं, डिफरेंट डिफरेंट जो तबके हैं, वर्ग हैं, उन्होंने बढ़ चढ़ कर डेमोक्रेसी में पार्टिसिपेट किया है। तो इन्होंने अपनी जो दूसरी प्रमुख कृति है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन एंड डेमोक्रेसी, जो कि 2000 में पब्लिश होती है, इसमें भी इन्होंने कहा था कि इंडिया में ऐसे तीन फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से इंडिया में कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो एग्जिस्ट करता है। तो इनमें पहला जो आइडिया है वो है फॉरेन रूल, यानी कि भारत में जो विदेशी लोग आया उन्होंने ही इंडिया में कॉन्स्टिट्यूशन की प्रेरणा दी, जिसकी वजह से इंडिया में कॉन्स्टिट्यूशन आया, यानी कि बनाया गया। दूसरा है डिवाइन ऑर्डर, यानी कि भगवान या देवी का आदेश था जिसकी वजह से इंडिया में मोनार्की को ख़त्म करके डेमोक्रेसी स्थापित की गई और कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया। वहीं तीसरी बात ये कहते हैं डेमोक्रेटिक सोल, यानी कि भारत के जो नेता है, स्वतंत्रता सेनानी है, संविधान सभा में जो नेता रहे हैं, उनकी कहीं ना कहीं ये सोल थी कि उन्हें लोकतांत्रिक मूल्यों को भारत में लागू करना है। वैसे भी अंबेडकर जैसे नेता विदेशों से ही पढ़ के आए थे, नेहरू जैसे नेता, तो कहीं ना कहीं जो उनकी सोल थी, आत्मा थी, वो डेमोक्रेटिक हो चुकी थी। वहीं आगे खिलनानी लिखते हैं कि इंडिया की जो सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट अचीवमेंट रही है वो सोशल स्ट्रक्चर रही है, और इंडिपेंडेंस के बाद इंडिया ने जो है वो काफ़ी हद तक गेन किया है। लेकिन साथ में ये भी बात ये कहते हैं कि इंडिया में कुछ कमियां भी रही है जिसमें इंडिया बहुत कुछ गेन नहीं भी कर पाया है, जैसे कम्युनल इलेक्टोरेट रहे हैं 1909, 1919 और 1935 में। ख़ासतौर पे आज़ादी से पहले जो इंडिया में प्रिंसली स्टेट जो हुआ करते थे उनका जो नॉमिनेशन होता था, तो उसकी वजह से इंडिया जो है वो पहले ज़्यादा कुछ गेन नहीं कर पाया था। और ये कहते हैं कि जो उस समय है राइट टू वोट वो बहुत लिमिटेड था, और जो माइनॉरिटी राइट है या फिर रिप्रेजेंटेशन है वो काफ़ी कम था, और वर्णा सिस्टम उस समय मौजूद था, हालांकि आज भी है लेकिन उस समय बहुत रिजिड था, जो कि स्टेटस, पावर एंड वेल्थ के आधार पर था। और इन्होंने साथ में गांधी को एक ऑटोक्रेटिक यानी कि एक ऐसा तानाशाही वाला व्यक्ति कहा है, क्योंकि गांधी जी बेसिकली जो अनशन है, व्रत है और इस तरह का जो एक विरोध करना, उस तरह की जो चीज़ें हैं उससे अपनी बातें मनवाते थे, इसीलिए इन्होंने गांधी को एक ऑटोक्रेटिक कहा है। और साथ में इन्होंने जो हिंदू महासभा है, आरएसएस है, उसको जो है एंटी डेमोक्रेटिक पार्टी के रूप में विचारा है।
वहीं इनका दूसरा इम्पोर्टेंट कंसेप्ट माना जाता है नॉन अलाइनमेंट 2.0। तो बेसिकली ये जो टर्म है इन्होंने ही गढ़ी थी और ये बेसिकली भारत की एक ऐसी फॉरेन एंड स्ट्रेटेजिक पॉलिसी मानी जाती है ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी की, जिसमें कि भारत एक लीडिंग प्लेयर है अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में। तो बेसिकली Sunil Khilnani के साथ राजीव कुमार, प्रताप भानु मेहता, प्रकाश मेनन, श्रीनाथ राघवन, श्याम सरन जैसे लेखकों ने एक डॉक्यूमेंट लिखा था जिसका नाम है non alignment 2.0, a foreign and strategic policy for India in the twenty first century. तो इसी डॉक्यूमेंट में इन्होंने नैम 2.0 की बात की थी, जिसमें इन्होंने भारत को एक ऐसा लीडिंग प्लेयर देखा वर्ल्ड अफेयर्स में ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी का, जो कि एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा अंतर्राष्ट्रीय मामलों में। अगले स्कॉलर का नाम आता है Atul kohli, जो कि उन्नीस सौ उनचास में जन्म लेते हैं और ख़ास बात यह है कि ये political science and international affairs के प्रोफेसर रहे हैं Woodrow Wilson School of Public and International Affairs Princeton University में। और ख़ास बात यह भी है कि इन्होंने 2004 में एक इम्पोर्टेंट किताब लिखी जिसका नाम है स्टेट डायरेक्टेड डेवलपमेंट, जिसमें इन्होंने इंडिया, नाइजीरिया एंड ब्राज़ील जैसे देशों की कंपैरेटिव स्टडी की। और ख़ास बात यह भी है कि इन्होंने कहा कि इंडिया में तीन प्रकार के स्टेट के मॉडल पाए जाते हैं, जिनमें पहला है नियो पैट्रीमोनियल स्टेट, जिसके उदाहरण ये यूपी और बिहार बताते हैं। दूसरा ये कहते हैं कि सोशल डेमोक्रेटिक रिजीम, जिसमें ये कहते हैं कि वेस्ट बंगाल एंड केरला आते हैं। वहीं तीसरा ये कहते हैं कि डेवलपमेंटल स्टेट, जो कि केरला एंड कर्नाटका के रूप में दिखाई देते हैं। तो इस तरह से बेसिकली इन्होंने इंडिया में जो अलग-अलग स्टेट है उसके मॉडल दिए हैं। वहीं आपको स्क्रीन पर जितने भी इनके वर्क्स दिखाई दे रहे हैं इनको आप अच्छे से नोट कर लें। अब हम बात कर लेते हैं इनके इम्पोर्टेंट कंसेप्ट की। तो पहला जो कंसेप्ट है वो है क्राइसिस ऑफ गवर्नेबिलिटी, यानी कि भारत में ये बोलते हैं कि भारत में प्रशासकीयता का संकट छा गया है। इन्होंने 1990 में अपनी एक प्रमुख कृति लिखी जिसका नाम है democracy and discontent, India's growing crisis of governability. तो इसमें कहते हैं कि भाई भारत में क्राइसिस ऑफ गवर्नेबिलिटी पाया जाता है। क्यों पाया जाता है? क्योंकि ये कहते हैं कि इंडिया में एब्सेंस ऑफ एंड्यूरिंग कोलिएशंस है, यानी कि जो अच्छे कोलिएशंस है जिसकी वजह से सरकारें टिक सकती है, देश चल सकता है, उसकी एब्सेंस है। दूसरा ये कहते हैं कि इंडिया में जो पॉलिसी बनाई तो जाती है लेकिन इनइफेक्टिवनेस होती है, यानी कि ग्राउंड लेवल पे उनको इम्प्लीमेंट नहीं किया जाता है। और तीसरा ये कहते हैं कि increase violence and political conflicts. ये कहते हैं कि भारत में काफ़ी मात्रा में वायलेंस बढ़ी है और पॉलिटिकल कॉन्फ्लिक्ट्स चलते रहते हैं, जिसकी वजह से गवर्नेबिलिटी का क्राइसिस होता है। और ये कहते हैं कि पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी भी काफ़ी पाई जाती है इंडिया में, जिसकी वजह से इंडिया में क्राइसिस ऑफ गवर्नेबिलिटी हो गया है। इनका दूसरा जो इम्पोर्टेंट कंसेप्ट है वो है टू ट्रैक डेमोक्रेसी। बेसिकली ये बोलते हैं कि इंडिया में दो प्रकार की डेमोक्रेसी यानी कि दो प्रकार के लोकतंत्र पाए जाते हैं, जिनमें पहला जो लोकतंत्र है वो है ड्यूरिंग इलेक्शन और दूसरा जो लोकतंत्र पाया जाता है वो है आफ्टर इलेक्शन। यानी कि इंडिया की जो डेमोक्रेसी है वो दो रास्तों पे चलती है, टू ट्रैक पे चलती है। पहला जब इलेक्शन होते हैं, दूसरा जब इलेक्शन ख़त्म हो जाते हैं। तो बेसिकली ये कहते हैं कि जो जब इलेक्शन होते हैं उस समय इंडिया की जो डेमोक्रेसी है वो बहुत अच्छी दिखती है, लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं, वोट दे रहे हैं, राजनीति के बारे में चर्चाएं कर रहे हैं, नेता लोग बड़े-बड़े वादे कर रहे हैं, मैनिफेस्टो इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, बता रहे हैं लोगों को। वहीं इलेक्शन के बाद जो इंडिया की डेमोक्रेसी है वो बड़ी गंदी दिखती है, क्योंकि उसके बाद जो नेता लोग हैं वो लोगों को पूछते तक भी नहीं है कि उनके लिए क्या दिखते हैं, क्या समस्याएं हैं, उनकी क्या डिमांड्स है। जैसा कि इन्होंने कहा भी है, ये कहते हैं कि Indian politics looks shining during election but after election Indian democracy looks very bad. तो ये अपने आप में बता देते हैं कि किस तरह से इंडिया में टू ट्रैक डेमोक्रेसी पाई जाती है। आशीष नंदी का जन्म होता है 1941 में। ये basically Indian political psychologist, social theorist and critic रहे हैं और ख़ास बात यह है कि इन्होंने European colonialism, European modernity, European secularism and science and technology को पूरी तरह से आलोचना की है। और ख़ास बात यह भी है कि ये former director and senior fellow रहे हैं centre for the study of developing societies. और स्क्रीन पर आपको जितने भी इनके वर्क्स दिखाई दे रहे हैं इनको आप अच्छे से नोट कर लें, क्योंकि ये भी कई बार इनमें से कई वर्क्स पूछे गए हैं। आशीष नंदी का एक इम्पोर्टेंट कंसेप्ट रहा है जिसका नाम है थर्ड डेमोक्रेटिक अपसर्ज। बेसिकली ये कहते हैं कि इंडिया में 2010 के बाद थर्ड डेमोक्रेटिक अपसर्ज शुरू हुआ है, जिसकी ये कहते हैं कि कुछ इंपॉर्टेंट विशेषताएं हैं। जैसे ये बोलते हैं कि ये आधारित है principle of survival of the ablest, मतलब जो सक्षम है, जो व्यक्ति योग्य है, उसके सिद्धांत पर ये आधारित है। दूसरी बात ये कहते हैं कि ये रिप्रेजेंट करता है competitive electoral market in India. वहीं तीसरी बात ये कहता है कि ये जो थर्ड डेमोक्रेटिक अपसर्ज है ये एलपीजी यानी कि लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन के इरा में 1990 के दशक में शुरू हुआ, इसीलिए इसकी वजह से इंडिया में कॉम्पिटिटिव मार्केट सोसाइटी का इमरजेंस हुआ है। और ख़ास बात ये भी है कि ये बोलता है कि यूथ यानी कि जो युवा लोग हैं उनकी पार्टिसिपेशन हो। और साथ में इसकी कुछ और इम्पोर्टेंट बातें ये रही है कि ये शिफ्ट की बात करता है, यानी कि जो इलेक्टोरल मार्केट का जो शिफ्ट है इंडिया में उसकी बात करता है, जैसे state to market, from government to governance. वहीं स्टेट जो एक कंट्रोलर होता है उससे शिफ्ट होता है स्टेट एज अ फैसिलिटेटर, यानी कि इस थर्ड डेमोक्रेटिक अपसर्ज में स्टेट अब कंट्रोलर के रूप में भूमिका नहीं निभाएगा बल्कि एक फैसिलिटेटर के रूप में भूमिका निभाएगा। साथ में ये बात करता है कि एक्टिविज्म होगा अर्बन मिडिल क्लास का, और ये बोलता है कि इंडिया अगेंस्ट करप्शन मूवमेंट भी इसी दौर में आया था। तो इस तरह से Ashis Nandy third democratic upsurge की बात करते हैं इंडिया में। अगले स्कॉलर का नाम आता है Achin Vanaik, जिनका जन्म होता है 1941 में। ये बेसिकली एक राइटर, सोशल एक्टिविस्ट रहे हैं और ये फॉर्मर प्रोफेसर रहे हैं पॉलिटिकल साइंस के यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली में। और ख़ास बात ये भी है कि ये फाउंडर रहे हैं सोसाइटी फॉर मार्क्सिस्ट स्टडीज़ और ये फॉर्मर एडिटर रहे हैं टाइम्स ऑफ इंडिया के। और ख़ास बात ये भी है कि इनकी जो रिसर्च है वो हुई है न्यूक्लियर डिसआर्मामेंट में, Indian security, foreign policy and Indian communalism पे। और स्क्रीन पर आपको जितने भी इनके वर्क्स दिखाई दे रहे हैं इनको आप अच्छे से नोट कर ले, ये भी एग्जाम की दृष्टि से बहुत इम्पोर्टेंट है। अब हम बात कर लेते हैं इनके इम्पोर्टेंट कंसेप्ट की। तो इनका जो कंसेप्ट है वो है हिंदू अथॉरिटेरियनिज्म, यानी कि इन्होंने भी हिंदू अथॉरिटेरियनिज्म की बात की है। तो इनकी प्रमुख कृति जो कि 2017 में पब्लिश होती है, जिसका नाम है the rise of Hindu authoritarianism secular claims communal realities, इसमें ये बात करते हैं यानी कि जो बीजेपी का रूल है, शासन है, उसको हिंदू अथॉरिटेरियन यानी कि हिंदू सत्तावाद के रूप में दिखाते हैं। और ये बोलते हैं कि जो हिंदुत्व का राइज हुआ है मोदी गवर्नमेंट में, बीजेपी के शासन में, वो एक और से इंडियन फासिज्म का प्रकार है, यानी कि जो बीजेपी का रूल है उसकी तुलना इन्होंने फासिज्म से की है, जिसको इन्होंने इंडियन फासिज्म कहा है। और वहीं इन्होंने ये भी कहा है कि जो हिंदुत्व फोर्सेस है वे कोशिश कर रही हैं, अपना जो प्रोजेक्ट है, गोल है कि इंडिया को जो है एक हिंदू राष्ट्र के रूप में स्थापित किया जाए। वहीं इनका दूसरा इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट रहा है डोमिनेंट कोलिजन मॉडल, यानी कि इन्होंने भी Pranab Bardhan की तरह ये बोला है कि इंडिया में डोमिनेंट कोलिजन मॉडल पाया जाता है। ये कहते हैं कि इंडिया में पीजेंट्री, आर्टिसन और जो पेटी प्रोड्यूसर्स होते हैं, यानी कि छोटी-छोटी चीज़ों का उत्पादन करते हैं, इनका इंडिया में एक डोमिनेंट कोलिशन रहा है, जो कि वोट बैंक के हिसाब से काफ़ी इम्पोर्टेंट क्लासेस है और ये ही क्लासेस इंडिया में पॉलिटिकल सोसाइटी का निर्माण करते हैं। तो इस तरह से जो है ये जो क्लासेस हैं इंडिया में एक डोमिनेंट कोलिशन का निर्माण करते हैं, जो कि इंडियन पॉलिटिक्स के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है।
अगले स्कॉलर का नाम आता है रशीदुद्दीन खान और इनके बारे में ख़ास बात यह है कि ये इंडियन राइटर एंड पार्लियामेंटेरियन रहे हैं और ये कम्युनिस्ट पॉलिटिशियन रहे हैं और जेएनयू में ये प्रोफेसर रहे हैं पॉलिटिकल साइंस के। और सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि डॉक्टर जाकिर हुसैन के नेफ्यू रहे हैं। तो स्क्रीन पर आपको जितने भी इनके वर्क्स दिखाई दे रहे हैं इनको आप अच्छे से नोट कर लें। तो अब हम बात कर लेते हैं इनके इम्पोर्टेंट कंसेप्ट की, जिसमें आता है टोटल स्टेट, यानी कि जो इंडिया है इसको इन्होंने टोटल स्टेट कहा है। ख़ास तौर पे जब इंदिरा गांधी ने 1975 में नेशनल इमरजेंसी को लागू किया, इम्पोज किया, तो उस समय की जो कंडीशंस है उसको इन्होंने टोटल स्टेट कहा है। तो इस प्रकार से इंडिया का उदाहरण देते हुए इन्होंने कहा कि इंदिरा गांधी के टाइम में इंडिया एक टोटल स्टेट था। इस प्रेजेंटेशन के लास्ट स्कॉलर है डीएल शेठ। तो ये बेसिकली इंडियन पॉलिटिकल साइंटिस्ट रहे हैं और आउटस्टैंडिंग थ्योरिस्ट रहे हैं। और ख़ास बात ये है इनके बारे में कि ये centre for study of developing society के फाउंडिंग फादर रहे हैं। और इससे भी इम्पोर्टेंट बात यह है कि लोकायन के भी ये फाउंडिंग मेंबर रहे हैं, जिनकी स्थापना एक डायलॉग के रूप में की गई थी। पीपल, यानी कि जो पीपल और जो इंटेलेक्चुअल लोग थे वे किस तरह से इंटरेक्शन करेंगे, किस तरह से विचार विमर्श करेंगे, उसके लिए इसकी स्थापना की गई थी। और इनका प्रमुख जो वर्क है वो है at home with democracy और थ्योरी ऑफ इंडियन पॉलिटिक्स, जो कि इनकी डेथ के बाद 2017 में अभी कुछ साल पहले पब्लिश हुआ था। तो अब हम बात कर लेते हैं इनके इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट की। तो इन्होंने दिया है सेक्युलराइजेशन ऑफ कास्ट का कॉन्सेप्ट। तो इसमें बेसिकली ये कहते हैं कि जो इंडिया में कास्ट है वो काफ़ी चेंज हो गई है और नए प्रकार की जो एक स्ट्रेटिफिकेटरी सिस्टम है उसका इमरजेंस हुआ है। ये बोलते हैं कि जो कास्ट सिस्टम है वो अब पहले वाला जो कास्ट सिस्टम था, यानी कि जो रिचुअल स्टेटस हायरार्की थी, उससे काफ़ी चेंज हुआ है। और इन्होंने ये भी कहा है कि इंडिया में जो कास्ट का जो एक डायमेंशन हुआ है, जिसको हम सेक्युलराइजेशन कहते हैं, वो दो तरीक़ों से हुआ है, जिनमें पहला है डी रिचुअलाइजेशन, यानी कि जो रिचुअल्स है उससे अब अलगाव हो गया है कास्ट का, और दूसरा है पोलिटिसाइजेशन, यानी कि कास्ट के साथ अब पोलिटिसाइजेशन हुई है, यानी कि जैसे कि Rajni Kothari भी बात करते हैं पोलिटिसाइजेशन ऑफ कास्ट की। तो इस तरह से इन्होंने सेक्युलराइजेशन ऑफ कास्ट का कॉन्सेप्ट दिया है। तो ये थी एक इम्पॉर्टेंट लंबी वीडियो। मुझे उम्मीद है कि आपको इसमें कुछ ना कुछ तो नया सीखने को मिला होगा। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। और अगर आप यहाँ तक पहुँचे हैं तो इसका मतलब ये है कि आप पढ़ने वाले स्टूडेंट हैं, आपके अंदर भूख है। एक बार फिर से धन्यवाद।